अबी नौ बजे हैं अभी वीदे पीपल का कंसेप्ट बताने की बताने का वक्त हो चुका है मैं सुधी राज सिंग सर से विरंति करता हूं कि कुर्पयाव अपना कंसेप्ट कंसेप्ट का वक्त वे दे जी आज हमने दिल्ली में जो कंसेप्ट का चार साड़े-चार मेने की मेहनत का जो असर है उसको पहली वाद देखा जो वीदा पीपल के जितने भी सक्रिये लोग हैं जो कंसेप्ट को समझ गए हैं जो जान गए हैं वो साधान से लोग मतलब उन में कोई आदमी ऐसा नहीं जो पेरे से जानता हो या पेरे से लोगों को इखटा करने का काम करता हो वो यहीं से सीखे यहीं से जाने और उन लोगों ने लोगों को मुबिलाइज किया उनको कंसेट बताया तो यह मान के चले थे कि दिली में ना दरसल लोगों को इखटा करना सबसे मुश्क्रिक काम है गाओं में आप जाके खड़े हो जाईए और कहिए कि मैं जावाल से मिलने आया हूं तो गाओं में 200-300-400 आदमी बहुत आराम से खटे हो जाएंगे किसी कस्वे में जाएं तो वहाँ भी आराम से महले में खटे हो जाते हैं आदमी खाली यह कैदो कि सामको चौपाल पे लोग आने हैं तो आ जाते हैं आपकी पास सुनके चले जाएं मगर महानगर में और महानगर में भी खास तोर से दिल है पुरानी वह बैसिकली एक्ट्वल दिली है और बाकी जो सेकल गुना जो दिली बसी हुई है उसमें पूरे भारत के लोग है उसमें सबसे ज्यादा हर्याने से पंजाब से और बाकी धर उत्तरप्रदेश से अमध्धरप्रदेश बहार से आए विदे तो सबी लोग यहां बड़े आजाद मस्त के लोग हैं और सबके पास में बड़े संसादन हैं और यहां अच्छी होती है तो यहां मुव्मेंट को चलाना या लोगों को बताना बड़ा मुश्किल है और यहां कराय के आदि बहुत मिलते हैं अगर आपने को रैली वज़ारा करनी है तो यहां ब सब्सक्राइब करना यहां बहुत सारे संथनों के हैड़ जिडर है उनमें बड़ा आपस में जूतम पत्रम रहती है और वह इखटा तो होना चाहते नहीं इसलिए दिल्ली में लोगों को इखटा करना या लोगों से बात करना सबसे मुश्किल काम है अगर को इखटे कर ले सच्छे अच्छे तो समझो कि दिल्ली फत्र कर सकता है तो जो साधावन लोग है जैसे जैसे व्रिज महां जी है जैसे नियम सिंग्जी है और गुलाब सिंग्जी तो खेर बहुत वीस साल से यहां काम करने हैं गुलाब सिंग्जी ने सारा किया है तो यह जो साधावन से ल मगर वहां उन्होंने जो संख्या है वह लगबग दोसों की करीब पहुंचा दी और दोसों का मतलब है कि जो लोगों को कंसर्ट पसंद आया और जो उन्होंने मेहनत भी वह बहुत बढ़िया की क्योंकि दिल्ली में दोसों आदमी अच्छे-च्छे के इखटे नहीं होते यह बहुत लोग आते बाहर से मिटिंग करने कि लिए क्योंकि यहां की मीटिंग की बातना पूरे दुनिया बजाथी है तो कहते ह। हमारी मीटिंग होनी है कैसे करें तो या तो वह अपने आदमी लाते हैं बस में भरके ट्रेन में भरके और यहां वह मचा के चले जाते हैं यहां बड़ा मस्कुर होता है तो हमने यह चेक किया कि वीदा पीपल का जो कंसेट है वह कंसेट वास्ता में लोगों को जान बचाने क के लिए समझ में आ रहा है हमने हाथ भी उठवाए कि कितने लोग हैं जो कंसेट को समझ चुके हैं तो लगबग 200 लोगों मैंसे आधे लोगों ने और यह दो 200 लोग हैं ऐसा नहीं है कि हमें जुट बोलने की जवत नहीं है और वहां जो लोग थे सब जानते हैं तो आधे लोगोंने हाथ उठाए तो हमने उसे पूछा कि पराठे कौन-कौन लेकर आया है तो आधे से ज्यादा लोगों ने हाथ फग वह पर नहीं लेकर आए हूए हैं और भाह खाना इतना था कि खाना बादमें बच गया यह बात बड़ी अच्छी हुई और यह जो मीटिंग दि है चाय है नास्ता है यह सारा मिलाके अर्चा पर्चा मिलाके दो लाख रुपर बड़े मज़े से खर्च हो जाते हैं मगर हमारा वहां सिर्फ इतना पैसा खर्च हुआ कि तलग राजी ने दो बैनल आए थी बनवा के वह उन्होंने अपनी जीव से दिया और बाकी सब अपने समर्ण समाज है उसकी जमील लें या उसकी जगे लें या उसका घर लें तो उन्हों हमने अपने ही समर्ण समाज की महां मिटी तो कई लोगों ने इस पर इत्राज किया कि आपने जो जगे ली है वो एक मिनिश्टर है हलां कि वो मिनिश्टर मंत्री नहीं है मिनिश्टर मंत μένے चार मेंएले पहले आ चुके हैं और वह वीधा दिशनी जो समझाज है नहीं मनाते और वह जो यह नबरात्रे आते हैं हाला कि जो अठमी के जो उपोसत हैं वो हमारे ही हैं मगर अभी बताने में बहुत टाइम लगेगा लोगों को समझने में इसलिए उसको छोड़ दो तो दसेरे और अठमी पर हमारे लोग मायूस हो जाते हैं कि वो क्या करें तो यह बात है होई कि उन लोगों को काम देना चाहिए उन लोगों को फेस्टिवल देना चाहिए तो हर साल पूरे भारत में दसेरे से जो अगला संडे होगा क्योंकि नागपुर में तो फेस्टिवल होता है हमारा नागपुर में तो हम धंदिक्चा भूमी पर लाकों की संक्या में खटके होते तो जो नाग को जाता है दसरे पर अच्छा है और सब को जाना चाहिए मगर जो नाग को नहीं जाता है महКак ißt नहीं हुआ इससे वार अगर ना लगा पाए तो उनके लिए था कि वह सब दसरे से अगले दिन जो संडे पड़ेगा उसको सब लोग इखटे हो और पिक्निक के रूप में मनाएं जहां कोई बाग है बगीचा है पार्क है या चोटी मुली जगए वहां लोग मिलें आपस में और वह अपना धम का दसरा मनाने का क्योंकि संडे को हमाई लोग खाली रह तो वहां बिल्कुल जैसे मिटिंग में करते हैं वैसे ही मिटिंग बहुत सक्शेस्फुल रही हर वैक्तियों वहां सुना गया हर व्यक्ति का वहां इंत्रॉटेक्शन हुआ बहुत परिवार जैसा माहल रहा और जब वो पराठे खटे खटे हुए तो किसी को नहीं पता उसके पराटे कौन से थे सब ने मिलके खाया क्योंकि ये बुद्ध का नियम है कि संग जब खाना खाएगा तो इखटा करके खाएगा उसमें भेदबाब खतम हो जाएगा किसी का खाना देशी घी का है किसी का तेल का है किसी का सर्सों का है वो सब बराबर हो जाएगा जिसके हिस्ते में जो परिवार खाना आएगा वो खाएगा तो उससे एक खुशी की लहर सब में दोड़ी जैसे ही वो अचार खुले और चार की महक दोड़ी उससे ज्यादा चेहरे लोगों के चेहरे पर खुशी चंकी और काई करम अपने जो देश्चे के लिए परिवार को मिलाने की लिए है और वीदा पीपल जोडने और जोडने का जो काईकन था वो सफल रहा बाद में रहाएंदर पाल एडवोकेट जो सामाजी को न्याय मंत्री है उन्होंने कहा कि अब वीदा पीपल में जो लोगों है वो उसके अपने रथ पे लगाएंगे अपनी हजी लगाएंगे अपने फेड़ा प्रेश्ट पे लगाएंगे अब यह को बाद आशे मृट बचायेगा इसी बात वहाएंगे लोगों ने वहाँ संकल्प लिया कि अब हम बी लगाएंगे सारी बातें वहां बहुत अच्छी रहीं वहां जितने भी लोग आये थे वह सब अप फोई आप से पूच्छा पूर्णक का तो आप एक सेंटेंस में कह सकते हैं। फ़णक का हुदेस से हैं। हमें समर् समाज के लिए सुख चाहिए। सुख की लड़ाई है हमको फॉख चाहिए। तो वो कहेगा कि सुख क्या होता है अगर उसको यह पता नहीं है तो अलग बात है मगर अगर पता है तो वो समझ जाएगा तो यह कहेगा सुख कैसे मिलेगा तो सीधा सा मतलब है कि सुख कैसे मिलता है सुख वैसे मिलता है कि अगर हमारा दुख चला जाए तो हमारे पास जो बच्चे का वो सुख होता है हर प्राणी के अंदर सुख होता है दुख उसको कवर्क लेता है धक लेता है अगर उसकी भूख अगर सांथ हो जाए तो फिर हसने लगता है तो हम चुकि बड़े बच्चे हैं और ज्यादा उमर हमारी है और हमारे खुद के बच्चे भी हैं तो हमें अपने बच्चों का सुख चाहिए हमें अपना सुख चाहिए अपने माता पिता का सुख चाहिए तो हमें अपने दोस्त का भी सुख चाहिए तो हमें अपने महले का अपने सारे परोश का गाओं का तहसील का पूरे जो पूरा देस है उसमें अपने लोगों क सुख चाहिए तो अपने लोगों का ही सुख क्यों चाहिए अपने लोगों को समल बोलते हैं पुराने समय में तो समल का ही सुख क्यों चाहिए तो पहले से बंगला है उसके पास सारी एजूकेशन है उसके पास सारी जमीने हैं उसके पास में सारी दुकान हैं उसके पास सारी इंड़ेस्टी है उसके पास में काम करने का अधिकार है उसके के पास में सारे राईट हैं और वो आज की कानून बना भी सकता है और बेगाने की पिए और वो देश के जुतना बजवट है उसको कैसे खर्च करें की उसकी सकती उसके पास है हमारे पास कुछ नहीं है स्वाए जन संख्या के हैं इस सारे तालो की चा भी है क्योंकि जन संख्या संविधान यह कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी सुख में है उसको उतना पानी मिलेगा देश में उतनी जमीन मिलेगी उतनी उतनी मौके मिलेंगे उतनी नौके मिलेंगे उतना ब्यापार मिलेगा और यह मिलेगा संविधा में या संक्हिया दिखाओगे आप चाल लाख जो संग्धने उन्में टूटे हुए मैं तो फिर आपको छी सरेदारी इस मिलेगी तो आपको गालनिया मिलेंगी उतनी इसेदारी में कि मिलेगी उतनी ध्यू스кольку में तो आपका सब्यूस क्छीना जाएगा इसेदारी में जो आप तो बचाने को ना आएगा आप तो चाल लाओ संग्ठनum में में तूटे हुए हो और अप चैजार साथ तेतलर जातियों में तूटे हुए हो तो एक संग्ठन बचाएगा कैसे क्यूंकि उसमें तो 20 सी आदमी है, वही बहुत बड़ा संग्ठण होगा, तो assume हमारी puedट रहे हैं उसको हम देखते नहीं हैं और हम को देखने नहीं देते हमारे नेता संग्ठणों के या हमारे जाती के जो नेता बने हवे हैं वा हम जो डिफाइंस है जो हमारी मिलिटरी है वो क्या कहती है बैस्ट लिफेस लिस अटेक यानिए कि आपकी सुरक्ष्छा है वह सब बनाने वाली पॉजिशन में आ जाओ तो फिर आपके कानून पर हमला कौन करेगा फिर तो आपने अटेक कर दिया ना आपने पालिया मेंट के सम्विधान की बनाने वाली कंपनी पर टेक करके उसको अपने कबजे में ले लिया आपने कानून बनाने सुरू कर दिये तो आपक सम्विधान सेफ होगे, आप सेफ होगे, तो इस सेफगार्ड को लेने के लिए, इस सम्विधान के हक को लेने के लिए, इस कानून बनाने वाले हक को लेने के लिए, इस महाँ पर ये लिखने के लिए ना आपको कहीं पर जाके युद्ध करना है, ना हतियार उठाना है, ना डंडा उठाना है, ना गाली देनी है, कोई काम नहीं करना है, आपने, सम्विधान में साफ लिखा हुआ है, कि ऐसे कोई काम करने वाले के लिए सजा होगी, आपने क्या करना है, आपने तो इखटे होन बीदी है या कुछ भी है इसे आप की बात माननी पड़ेगी वना उसे आप भटा दोगे तो फिर आप बना लोगे आप अगर इक्षटे हो जाओंगे तो आपने अगर कमपनी वाले से कहा दिया के บ zn वा हमारे आदमी तो काम करती हैं नियुक्षक है कमपनी तो हम तेरी यह सामाँ आदंगे कमपनी को बहुत बड़िया इंफ्राइस्टेक्चर है बहुत पक्की बना ले बहुत पक्की इंडस्ट्री बना ले बहुत पका वो शेट डाले बहुत बड़िया बड़िया वो जर्मन से मसीन खेज के ले आए बहुत बड़िया उसको सब कुछ करे कच्छा माल भी हो उसको चलाने वा मंधर कालों से कंपनी होती है इसलिए कंपनियां बंध हो जाएंगी हुगा हमारा हिस समी लगा रखे चास्मा तो हैं तो घटों बनाते ही हैं सब खाना कारते हैं नहीं कि नहीं है कि कि किसी बहुत बड़ीया दुकान सजाई बहुत बड़十 रूम खोला और यह बी कह दे के मैं आज है पर सामान देता हूं तो भी ख़िदा उसकी दुकान पर नहीं जाएगा तो क्या दुकान नसकी टर बंड झाएगी कूराhone हो जाएगी तब खुलेगी जब इखटे होंगे उससे पहले नहीं खुलेगी को जो सांस्कुतिक बद्डाव है उससे हम सारा काम प्रिवुत भारत बनाने से हमारी समस्या दूर हो जाएगी हो जाएगी समें कोई शक नहीं है उसके लिए एक खटा तो होना प्ड़ेगा क्योंकि एक मत का लोग करने लिए एक खटे तो करोगे एक मत कोई सबीए सब्सक्राइब नहीं है और यह कहो कि आज से हमारा एक मत है और उस मत का नाम है ग्लास यह जो आप ग्लास देख रहे हो यह वाला ग्लास यह ग्लास है जिसमें पानी पीते हैं हम को जी हम तो कौन से मत के आदमी हम तो ग्लास के मत के आदमी है जिसमें पानी पीते हैं तो आपका ग्लास मत ही कामयाब हो जाएगा क्योंकि आप इखटे हैं इसलिए किसी मत में दम नहीं होता उसके पीछे जो लोग इखटे होते हैं उसमें दम होता है आप कह दो के एक सो पंदे क्रोड लोग आज से हमारे मत का नाम है चमच तो जो चमच मत का नाम है वही पाफ़ूर हो जाएगा वही दुनिया में फिर्मस हो जाएगा तुम्कि उसके सम्विधान का बल है वो संख्या बल में है और हमारा बल संख्या बल में है अगर हम बचेंगे और जीतेंगे तो एकटे होंगे तब बचेंगे कोई आदमी यह सोचता हो कि मैं बहुत पड़ा लिखा हूँ मैं सम्विधान जानता हूँ मैं धंब पूरा जानता हूँ मैं यह स कहा कहता है कि कोई PhD आद्मी है तो इसकी बात सब्सक्राइब कर लो आप जितना ज्यादा मत इखटे कर लोगे, जितना ज्यादा कंसेंट इखटी कर लोगे, जितना ज्यादा लोगों को इखटा कर लोगे, सम्विधान उतनी आपकी बात मानेगा और तबी तक मानेगा जब तक सम्मिधान लागू है क्योंकि अगर सम्मिधान लागू नहीं है तो सम्मिधान कहतेगा मैं तो डैड हो गया मैं तो मर गया अब मैं आपकी क्या सिवा कर सकता हूँ अब मेरे में सम्मिधान में बहुजन का बल नहीं चलता मतों का बन नहीं चलता क्योंकि मैं तो खुद मिरत हूँ अब मिरत में क्या डालोगे आप अगर कितनी बोट डाल दो तो जी भी ठोगा नहीं इसलिए इखटा भी होना है तो टाइम से इखटा होना है और इखटे कैसे होगे बहुत पोर्टल से 142 लोग है यह भी इखटा कर स सकते हैं क्योंकि 142 लोग अगर अपनी जुम्मधारी समझे आज दिल्ली की मिटिंग होई तो उसमें जो साथ ही हैं उन्होंने अपनी जुम्मधारी समझी और 200 लोग वह इकटे कर दिये उन 200 लोगों को आज हमां कंसर्ट बताया समझाया उसमें सम लोगोंने कहा कि तो दो सो लोँको एस्टार को अपनी पत्नी को अपने बच्चों को सिखाएं के जोड़ना के लिए मोटी किताब में पढ़ाएं karena बुजर्बाइद के आगर is Il Olympics practically काम है पहले हमरे दिमाग में आया कि सभी के दिमाग में आता है हमारे हमारे किया चितने संख्धन हें उनको कि कान तो नहीं का है तो हमने कोषिस की बहुत लोगा हम ने सबने तो तो हमस्थ ने जब आए कि चुपी उच्छा है यह कि एक खट्ट तो हो जाओ यह अभी वी आ जा रहे हैं और नेता हम लोग और वह और वह इक रूए नहीं तो इस बीच में घटना घट नहीं घटना घटी कि हमारा सम्विधान फिर एक पेज निकाल के फार दिया दो पर अठारे का निकाल के फार दिया सारी नेता भागे छोड़ छोड़ के हमको को नहीं आया हमारा उस एस्टी एक्ट्रू बचाने के लिए तो फिर लोगों कि जिसकी जितनी संक्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी तो तुम संक्या भल में खटे होके सड़क पर आगे दो पहल को तो मैं तुम्हारा पन्ना जो कुछ लोगों ने फार के फैंक दिया था मैं उसको जोड़ देता हूं तो इसका मतलब सम्मिधान में ताकत है अगर हैं उन लोगेने तमारा पन्ना फ़ार दिया अब मैं इसको नहीं जोड सकता तो सम्मिधान आपका कभी नहीं जोड़ पाता किसली है सम्विधान में ताकत नहीं है सम्विधान में ताकत इखटे हुए लोग देते हैं कि सारे बिखरे हुए जो लोग हैं संक्या बहुत हो सकती है वो सम्म्धान की ताकक्त नहीं ऑथ सम्म्धान की कम जूरिंगी बीमारी जो सम्म्धान को अलग लग काम करते हैं य jin सब्सक्राइब तो हम से आके क्या कहते हैं सब्सक्राइब को पढ़ेंगे प्रियम्ब को पढ़ेंगे सममिधान का ग्याता आजाएगा, कोई ना कोई, यहाँ जो एक एक, अर्टिकल की व्याक्षा कर देगा, अरे तेरे व्याक्षा करने से अगर समिधान बसता होता तो अब तक तो हजार वार बचन क्या होता है यह संविधान का किसी चौराय पर वाचन कर देते हैं कुछ लोगों का काम है जो पढ़ता है उनको वकील वह में आगाए उनका बाकी लोगों का काम अगर है तो इखटे होने का तब बचता होने और इसका तो हमने उधारण देख लिया दो प्रेल को जब हम इखटे हुए तो सम्धार बच गया तो बावा साथ कहते हैं कि भाईया संग्डित रहो संग्डित रहो संग्डित रहो तो बावा साथ अब खुलके लिखके जाते है वहां कि तुम सबको संग्धित रहना है और एक नेता के लिए रहना है तो हम नेता की गलेवान पकड़के कह देते कि बावा सामने सोचा होगा कि यह जो मेरी उलाद है मेरे बाद पल लिखके आ रही है इतनी तो काबिल होंगी कि संग्धित रहने का मतलब समझते हों अब यह निरे घदे थोड़ी है कि इनको इतना भी समय नहीं आता कि 19 लाग संग्धित रहना के कोई संग्धित होता है क्या इन बेफकुफों को अगर इतना भी समझ नहीं है तो इनका दूप के मज़ाना अच्छा है तो यह बात नेता तो कभी नहीं बताएगा कि बावा साहब में क्विंधत होने के लिए का है तो और वोजी बेरोजगार है और यह दूसरे को इसलिए कि नहीं कहते हैं चलाने वारे उनको बड़ा लगता है कहता वीदर पीपल वारे लोग कहते हैं जी संग्ठन बेकार है संग्ठन ऐसा करता है चंदा खाता है अरे भाई देखो हम कहते हैं कि हमको तुम गलत सिद्ध कर दो कि तुम सब लोग ठीक हो अच्छे हो और तुम अलग-अलग रहके काम करना चाहिए तो करो परणाम कहा है प क्या कहते थे बावा साब कारवा अगर तुम्हारे बसकी आगे बढाना ना हो तो पीछे मच जाने देना उनको पूरा डाउट था कि निकम में लोग हैं यह बाद में घंड-घंड में बिख़ड जाएंगे तुक्रों में बिख़ड जाएंगे और वह साबधानी को भी बा उनका जाए तो हम अपना काम उनन्हों पर क्यों छोड़ें जो नेता रोजी रुटी के लिए हैं और नहीं बात मानें तो अपना नेता न ना मानें यह माने अपना काम उन्हों पर ना थे था हो जाएगा है यह ठीक ऐसे हैं जैसे को यह घर में और और कर आज और और लोग इखटे होगे, कि देखें, कौन कौन से लोग इस मत के है, कि हमको खुद काम करना चाहिए, खुद आगे बना चाहिए, तो पता चला, डेस में तो लाखों लोग त्यार बैटे हुए है नेता हों को छोड़ कर, चाहें वो धम्मिक नेता है, चाहें वो समाजिक मेर नेता है, चाहें वो राजनीतिक नेता है, चाहें वो आर्थिक नेता है, उनको छोड़कर हर आदमी परिषान है, हर आदमी चाहता है जुड़ना, और हर आदमी को ये समझ है, ये नेचुरल समझ है, को उसे जुड़ना है तब बचेगा इसका परिणाम ये देखा कि वीदा पीपल में जितनी तेजी से लोग जुड़े और जितनी तेजी से जोड़ रहे हैं वो अपने आप में सबसे कमाल की चीज़ हो रही है दिल्ली के अंदर उसका उधारन है दो सो आदम नहीं खटे होते आप यकिन माना मैं को कोई experiment सफल होता है तो राज्यों में गाओं में इस्टेट में तो वह बहुत बड़ा सफल होता है ऐसा हर बात देखा गया है इसको अजमाना चाहिए इसको आगे बढ़ाना चाहिए और यहां चुकि सब को पता है कि वीदा पीपल का नेता सम्विधान है और सम्विधान के हम चलते हैं वह बाते हम क्या वार बता चुके हैं और इस बात को सब जानते भी हैं कि सम्विधान हमारा नेता कैसे है और कैसे नहीं है तो कि जैसे बाइबल इसाईयों का नेता होती है जैसे पुरान इसाईयों का नेता होता है जैसे गुरुगंत साहब सिखों का नेता होता है जैसे जो त्रिपीट है के वो बुद्धिष्टों का नेता होता है जैसे आगम जेन लोगों का नेता होता है वैसे ही हम समढ़ समाज का जो आज का नेता है सबसे लेटेस्ट और सबसे पड़ा लिखा और सबसे अच्छा और सबसे दुनिया में जाना मना रेपुड़िट नेता है वो हमारा समधान है जिसके आगे दुनिया भी जुटती है याँ उसको नकल करके कॉपी करके अपने हैं लेके जा दिया, तो वो हमारे नेता है, और हमको जिद्ध है, जिद्ध है हमारे जिन्दा रहने की क्योंकि जिन्दा रहें दो हम जीतेंगे और हम आगे बढ़ेंगे. तो जुड़ना है जीतना है जुड़ेंगे और जीतेंगे जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतेंगे जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे जब जब जुड़ें हैं तब तब जीते हैं जितने जितने जुड़ें हैं उतने उतने जीते हैं अभी जुड़ोग सारे आपके जितने वी होते हो खत्म हो जाएंगे। सम्मिधान के जितने अधितार गाएं वो बापस आजएंगे एक साइन करना पड़ेगा वह सारे बापस अजएंगे वह अब तक नहीं जुड़े हैं जिनको बाबा साथ भी नहीं जुड़ा पाएं वह भी जुड़ जाएंगे आपका आर्थिक आधार, आपका काम का अधिकार, वो सब इसमें जुड़ जाएगे, आपका पैंशन का राइट भी इसमें जुड़ जाएगा, आपकी सोशल सिकॉर्टी इसके अंदर जुड़ जाएगी, वो चीजें भी जुड़ जाएगी, नो बज़ कर तीस मिनट पे, अ समज़ जाता है मगर जो ज्यादा पढ़े लिखें वह बड़ा मत्ठा थाक राते हैं कि उनको लगता है कि यूनिवर्स्टी खुलेगी थो हमारा कल्याप होगा किसी को लगता है कि जी हम इलेक्श्न में जा है कि जो जो लोग यह काम करते हैं कि इखटे हो जाओ जुब जी हीवी घनलस लोग यह खटे हो जाओं अगर तक बहुआ तक नहीं होते हो तब तक बहिए समाने का बन तुम्हारा इकाउंट बन सुम्हें पैसा नहीlles नहीं दिया जाएगा हमारा पैसा बरबाद हो रहा है हमारा पैसा हमें ही खा रहा है हमारा पैसा हमें ही पर्षान कर रहा है हमारे यदिकारों खा रहा है तो पैसा देना बंद तुमारे संगत्रों में जा जाना बंद तुमारी बास सुनना बंद और इखटे होके आज जाओ पूल की माला तयार है हम सब माला देंगे और सब से आगे वीदा पीपल रहेगा अगर सब लोग इखटे होके आते हैं हमारे नेता उनकी लिए वपना आप इखटे होते जाएए नेता अपने आप इखटे हो जाएंगे और नहीं होंगे तब भी हमारा काम चल जाएगा क्यों उनकी बात पालियामेंट में सुनी जाती है, जैसे हरियाने के जट इखटे हैं, जाट इखटे हैं, वो सत्ता में रहे न रहें, उनके काम होते रहते हैं, ठीक वैसे ही आप अगर इखटे हो जाते हैं, तो MP, MLA तो काम आपका धरवाजे पर आगे खुशे करेंगे, ना भी कर है, जिन्दा रहने की, जिद्ध है, जोड़ने की, जोड़ेंगे, जीतेंगे, और कैसे जीतेंगे, लोग कहते हैं, क्या करें जी हम, कुछ नहीं करना आपने, यह जो वी का साइन है, इस वी के साइन को लगाते जाओ आप, दिवार पे, घर पे, पोस्टर पे, साइकल पे, स्कूटर पे, टेलीफोन पे, मॉबाइल पे, किताब पे, गाड़ी पे, बस में, मेट्रो में, वी भी लगाते जाओ, इसका फायदा बहुत है, कि अगर आप कहीं जारे हो, आपकी कार के पीछे भी लगा हुआ है, और किसी भाई की मुरसाइल पे भी लगा हुआ है, तो आ लूटते ही कोओ गिए अच्छा एक परिवार का हमारा मेंबर है, आपका आगे जाके चोटा बोट अचिछन्ट हो जाता है, तो वह आपकी मदद करेगा, इसका स्रलक पर फाइदा है, इसका भर फाइदा है, इसका देश विजश के फाइदा है, आपकी जो पैचान है, वो ध्यान अकना हम बनना है विदा पूपल बनना है हम जीत जाएंगे जिद्ध है जोड़नेगी जुड़ेंगे जीतेंगे धन्यवाद सभीदान हमारा लीडर है और हम जुड़ेंगे तो सब कुछ सारी समश्याओं का समाधान हमें मिलने वाला है सर हम आप आपका शुक्रिया आदा करते क्यूंकि हर दिन आप इतनी अच्छी बात कर देते हैं कि दिन बर वही उसी के उपर हम सोचते रहते हैं कि आपने दिली के कार्यक्रम के बारे में पढ़ाया नहीं है सारे लोग इखटा इखटा वहाँ पर हो गए थे और सभीदान पर नेता मन करें सब लोख अपना के मिशन आगे चलाएगी आपने अमको गलाया एंग आपने दिल्ली के लोगों को ही आप ने आपके यह डिल्ली में आने का फायदा नहीं यह सब्सक्राइब अनुथा ना करत दोडै में मैं करते हम थे एक दूर से अने का फायदा लेकिन आज के दिन हमारी हम एंदी रहती है तो इस वजह से में नहीं अए डूटी रहती है हमारी ऑंजरी रहा रहा और पराठे का प्रॉटे का वह फोटो आ गई तर खो मोट है तो हमारा सारा पैसा भाचिया और धाए यही तो घर जैसा आए रहा clarity कि एकदम सही है सब कि मतलब सब लोग सब लोग मिल बाट के खाते भी है सब के घर के अलग अलग चीजे मिल जाती है पराठे मिल जाते ही अच्छार की खुटू दूर दूर तक भूम रहे दी तो लुब लगी है जी जी से जी से दिली वाले तो थंगर होंगे आज को उसमें काफिस आरे स्पोक देना दिली के जी जी सर गर पहुंचे होंगे थक रहे होंगे अगर कोई खोल लेगा तो नो बजी करी खोलेगा तो अगे डूटी पर प्रिकास्वींगी में डूटी नहीं हड़ा रहे हैं डूटी कटीन डूटी यह कहां सब्सक्राइज जाएंगी सर जूटी जो कठीन होती है वह तो करना पड़ता है अभी जूटी कठीन है भी लग रहे हैं जूटी जब कट्ने का नमर आगा तब देखा जाएगा और यह प्रदान जीनए क्यादा मैं आ रहा हो आ रहा हूं आ रहा हूं और आए निटाएं पर दोगा दे दिया आज आज आ आप दिल्ली कितनी दूर है ने अमारा नाम दुक्खा देने वाला मुत ना लिखो नहीं तो आप कि हुआ है थे हैं अच्छा नहीं तो रिख्जा आई थे में पानी कर रहा हूं अच्छा वाले पर दिल्ग वाले ती मिटिंग अच्छी थी अगर यहां ज़रूरी यह दो दुटाथ के मिलिए तीन गंटा में दिल्ली में जब जब हाउस वास लगाएंगे बड़ी मिटिंग करेंगे तब सब बलाएंगे अब ही नहीं उसको मिटिन लगाएंगे और वैसे के बाद का संडे होता है ना हर साल असे हमारे लोग जो दस्यरे में नहीं हाते ना उनकी शब्वरी हो जाएगी वह अपना फेस्टिवल लगाएंगे दिल्ली में बड़ी मीटिंग होगी और दिल्ली में जो मीटिंग होगी तो लोग यहां इंटरनेशनल लोग भी आ सकते हैं लोगों की दिकत नहीं लेकिन राजे पकड़ो इससे बढ़िया कंसर्ट दुनिया में कोई नहीं है जहां पिर चर्चा होती है हर बेक्ती यही कहता जो पहली बार सुनता है कि अभी तक ऐसा कंसर्ट तो हमने सुनाई नहीं था तो दिल्ली माले साथ्यों को सब को बढ़ाई हो बहुत बहुत साथ वाद तो नहीं हो तो नहीं हो तो नहीं हो तो आज प्रॉपर मतलब जैसे ज़्यादा बैठना या मतलब वो प्राइव थोड़ा वो गया तो मैं लेट गया था फिर गोली खांके अधिश्यों इस तो नमगुदा जैवीं सभी को लेकर इंगे टॉं लगेंगा विसे लगवाद इस लिए को सर जीन नमगे मधार भी अज़िक है चर्ली को ला सब जिए आपको वह प्रादू क्या बोलते हैं आतों कंप्पूटर पर ऊच्प्छ प्रादू को है च्टाब पो कर दो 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 कि कुछ महाराश्टर लोग आने वाल हैं कि आज हां दस बारा लोग जॉइन होंगे ओके सर्थ सुधीर सर जो आप बता रहे हो दसेरे के बाद संडे वाला तो उसके भी हमें त्यारी करनी पड़ेगी फिर वैसे ही जैसे अब की हैं ने इस वार जो त्यारी करेंगे वह सॉलिट करेंगे जैसे आपने जो में इस आप दस जी मैंने वह दिख्शा भूमी के बॉड़ी को यह किया है बोड़ाप डिरेक्टर को इस साल दिश्का उनका प्रोग्राम नहीं है आपिशली आफलाइन वह आवाज इंडे टीवी से डारेक्ट रिले होगा वही प्रोग्राम हम सुन पाएंगे पर वहां पर इस वक्तौ न सब्सक्राइब करते हैं तो भी मैं देखता हूं वहां पर मैं रहूंगा और अगर है तो कहीं न के दो बैनर बना के हम उस पर डालना सुरू करते हैं क्या वह दो नेट पर उसको वह चला जाएगा सुवेक्षा का ना आप मुझे मराठी में लेके भेज है ना जो मराठी में लेखते हो ताकि नैशनल लेवल पर रिले होने हो ला है प्रोग्राम हमन कामले जी को हम लोग पोस्टर बना कि भेज़ देंगे वहां पर स्टेज पर रहेंगा कई तो भी समय है ठीक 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 अब जो भी है ना भी थोड़ा सा प्रमोट करना है और खुद भी लगाना है तो थोड़ा चल जाएगा अच्छा हो जाएगा हम आज वो रहेंदर फाला एडवोकेट यह वो उन्हें का कि मैं अपने रच पे ना चारत भी लिखवाँगा तो वो रच समय जाएगा तो भी जाएगा तो मैंना उनको वो लोगो एच्टी में दे दिया मैं मेरे लैप्टॉप पे कर रहा हूँ पर हो नहीं रहा पता नहीं क्या बात है अच्छा हो नहीं रहा मैं आपको वाट्सेप पे बेढ़े हूं मैं सेव करके फिर इसमें देख तो बुटे बुटे होगे बच्चों की बता दिलो हाँ वो लड़का तो अम्रिका क्या है अभी मैंडम के पास कैनी बच्चा लगाएगा तो बच्चे कोई पता लगेगा मेरे डैडी क्या कर रहे है अभी तब को पूर्ण अपने बच्चों को कुछ भी बताया नहीं है बहुत ज़्यादा तर लोग तू ऐसे ही है नहीं मेरा तो लड़का जोइन होगा भी अभी गया हो एक देड़ में नहीं गया लेकिन ज्यादातर लोग बहुत लंबा उगया संगस करते हैं भी बच्चे पिर बिल्कुल आूट हो जाते हैं हम भी क्या करते हमने जो तकलिबे सेंथ की है वह नहीं चाहते हैं हमारे बच्चे से हैं लेकिन ऐसा उलटा है उसको सेंथने देना चाहिए ताकि उसको समझ में आ जाए कि मुवमेंट क्या हो जी है उसका खुद का एक्सपेरिंस से उसको तयार करेगा क्योंकि अगर हम लोग बच्चों को तयार नहीं करते तो अगली जनरेशन का बहुत प्राब्लेम है जनरेशन को भी है आप जो नए बच्चे आ रहें यह सोच लिया कि हमें परीमा मिल रहा है सब कुछ आप परीमानी वन बाइवन बिल्कुल कटता जा रहा है आज हमारी नैशनल लिए की कॉंफरेंस थी होम मिनिस्टर का सेंटरल गोवर्मेंट और कॉपरवर्टिव मिनिस्ट सेंटरल गोवर्मेंट अमित्शा की पूरा रिसेश का कंप्रीट हो गया पुरा टार्गेट पूरा उनका गाना उनका सांस्कूतिक का रिकरम सब बिल्कुल टोटल गौवर्मेंट का प्रोग्राम ही बन गया हो देको वो तो सरकार अपना करेंगे उस बात की चंदा मत पर करेंगे वो तो है ना हमने क्या करना है यह जो आपको अच्छा लगे ना उसमें से लोट करके और पूट अब कैसे होता है जिसको को चलको है aux in रही करेंगे पर पूझा कॉछ रश involved करेक महाया हृटस को कर दो दो आघता है था से इतना क्लेंगे इतना प्रियंब प्रियंबल के लिए कर देते हैं आदमें हमारे पूरे होगे हैं जी नमों बुदाया जैवीन साभी को जी जी करमबीर बाइसा प्रियंबल में पंतरी नियुक्ष नहीं बोलना है आज न मुरदवासिक बच्ची इंग्लिश में प्रियंबल बोलने के लिए कह रही है तो वह आ गई है अगर आपको आपकी द्यामर्टी हो तो उस बच्ची को बनवाएं प्रवादो प्रतिवावन्ष करके जो जुड़ी वियां भूमी भूमी वेटा आवाज आ रही है इस हाँ बूमी प्रियंबल इंग्लिश में बोलोगे हिंदी में इंग्लिश में ठीक है अपना इंट्रो दें दीजे क्या करती हो कौन सी क्लास में पढ़ते हो फिर इसके बाद प्रियंबल स्टार्ट कर देना वीडियो आउन कर सब्सक्राइब पिटा येश बोल्म बिता आ रीजिवए वैपना बोटीवन में इसुमीकव तवर्ण नस्व फोल म कर सावंत पिलीश मेंदी अजिटा में थो तो शुमींगा बंच रोक्ल्पीस सब्सक्तिक शूल जास थे टूल भ surprमदांव में थे ये डिम स्साफेट लेंट स्वेस् dazu तुम्हें कोई आया है। तुम्हें कोई आया है। तुम्हें कोई आया है। सभी सातियों को वीद पीपल के इस आज के सतर में जो की इंटरनेशनल लेवल का है और कुछ टीचर्स लोग और जो पुराने लोग हैं उनको सभी को मैं यहाँ पर वीद पीपल की तरफ से हमंत्रित करता हूँ, आपका स्वागत करता हूँ, सभी को जैभीम नमोगुद्दार। मैं चाहता हूँ कि सभी लोग जो भी जोईन हो चुके हैं वो स्वस्त होंगे, अच्छे होंगे और उनको मेरी आज शूप कामना है। मैं यहाँ पर शुरू करने से पहले इंडिन नेशनल लेवल पर बहल साथ अगर जोईन हो चुके हैं तो मैं उनसे विंति करता हूँ कि क्या आप जोईन होए बहल साथ? मैं नहीं है तो मैं कुछ महाराज से लोग जोईन हो चुके हैं उनका परिचय शुरू कर देता हूँ अभी सोंटक्के साथ जोईन हुए हैं सोंटक्के साथ आप आवाज सुन लेए मेरी? सोंटक्के जी? कि हमारे बीच में है कि अमोध अमोल इंगोले जी अपना माइक माइक कि आपना परिचय दीजै अमोल इंगोले मेरा नाम नारायंद्राव इंगोले मैं देपुटी रजिस्टार आपिस में काम करता हूँ और मानिया कटके साहब अच्छा लगता है सर कुछ बात बताईए आप क्या करना चाहते है इसके बारे में हम तो आपके साथ ही काम करना चाहते है आपके मार्व दरशन में कि हमारी बहुत बड़ी टीम है सुधी राज सिंग सर है करमीट सर है और आज करिब करिब सव से ज्यादा लोग सारे यहां से नैशनल इंटरनाशनल लेवल पर जूड रहे हैं अभी तो हम 65 तक है आप आप आवा सुन रहे हैं मेरी आप हमारे बीच में डॉक्टर सीडी नायक सर है इस टीडी नायक सर डॉक्टर नायक सर अन्मूट कीजिए नायक सर राजेंदर घड़से जी जो कि सुप्रीटेंडेंडेंट है सेंटर एकसाइज एन कस्टम्स में नासीख में ताज़न घड़से साब क्या मेरी आवाज सुन रहे हैं यह नायक्त कर से साब सब्सक्राइब दो तिन आदम है मैं दे रहे हूं आपको आपको सब्सक्राइब में तांग राम जी भाई मेरे आवाज सुने तो माइक को अनुट कर करें अपना प्लिज़। कि माइक पोन करें कि अब बोलिए आप कहां से बोल रहे हैं क्या करते हैं मैं गुज्रात जामदगर से पहली बार आए है तो बताएं आपके सामने पूरा देश के लोग बैठे हैं बात करिए सारे लोग जोड़ने और जोड़ने की बात कर रहे हैं आप तक क्या विच्छा इस वारे हैं वह भी आपके यह जिस हमें उनके साथ जूड़ना चाहता हूं जूए गुथे कर लेट नमबर लूकरे आप इनको लिखना नहीं आ रहा रहा चैकके आपके बुद में नमबर लुक्स में नंबर वोल दो लुए इस ने लिखत हैं जोईना दुबारा पूलिए खट के साथ लिखे जाथ 999 113 127 145 कि और साइव कि अब लोगों को जुड़ते जुड़ते अब थोड़ा सा डीजी बिलन में हमें आ जाना चाहिए कि युद्ध बच्चे भी होते माई के मैं मुट रहा जाता है अपना माई के मैं मुट रखे और कि बाकी सारे साथी डिस्टर्ब होते हैं से जै भी नमो बुदाय आल दा रिस्पेक्टिर वीदा पीपल की जितने भी हमारे सदेश से सत्यवान कुकता से बहुत पुराने पुराने होगे सत्यवान जी आप ठीक ना अब आप जैसे जुड़ेंगे जैसे इंट्रोटेक्शन आप गल्ती हो गया थोड़ा लेट हो गया चलो को और साथी नहीं है गटके साथ देखी आपको ने अभी तो आने को हैं डोकर सीडी नायक साथ जोईन हुए है चंद्रवानु प्रकाश्चार पोकरा से चंद्रवानु प्रकाश्चार अन्म्यूट किजे और अपना परिच्छे दीजे प्लीज जैभीम सार बीडी चाउदरी साहब बीडी चाउदरी जी मैं चंद्रवानु प्रकाश्च बोलाँ सार पोकरा से सबको मेरा जैभीम नमो बुद्धा सार अच्छा लगा सार का आज की में चुनका दिली में क्या हुआ सार उत्राइखांट से बोलाँ मैं और जैभीम सार जी जलवान जी चुड़के हैं अगर इंटरनेशनल में कोई तो उनको पछे ले लेंगे अज़े कुछ दिनों से बहुत विजी चल रहे थे माफ किजेगा तो इसब्सक्राइब पूछ रही हैनु यह दो निट विडीडिंगे बारे निटेव परीचारा लेटे वहां कर रहे हैं चाथ करवाय कर लाइए पहले हैं कर वां पारीचार में तीन और चुचे नहीं आ इस में रुची रहती हूं इसलिए मैं एक माही में सज़जव रही हूं क्यासा लग रहा है एंको वीद्व पीपल का, यह काले करम अच्छा लग रहा है मुझा, गुरूप में हूँ मैं इसमें, जी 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 अपतो पभी बारा लिये इसमें, मिजी मैं, एक महीने से जोड़ रही हूं मैं, जी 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 हम रोजना देखते हैं, आप जुड़ते रहें, औरों को जोड़ें, और नहीं नहीं साथ के रिष्टार सब को जोड़ो, जी हाँ, मैं तो कोसेश कर रही हूं, मैं मैसेश करती हूं महिलाओं के लिए, लग रहा है, लग रहा है, मेरा महिला ग्रूप भी है, सार जी, चलो है सभी को, आज मंतरी जी के राजिंदरपाल गौतम जी के रनिवास स्थान पर एक दिवसे समीती में, बहुत ही अच्छा प्रोग्राम हुआ, दिली से बहार से बहुत लोगों ने भाग लिया, सभी ने अपने अपने वक्तवे दिये और सुनने को मिले, उनके विचार सब के सुनने को मिले, और अजिंदरपाल गौतम जी ने भी स्पीच दी जो कि बहुत ही अच्छी थी, सुधिर जी ने भी दी थी, और अलग लग सभी ने थी भंते जी आयो थे, चार-पांच बंते जी भी थे, उनोंने भी स्पीच दी दी और सभी अपने घर से, हर एक आदमी स्त्रीपुरस, छेचे पराठे और अचार लेकर आये थे, जो कि इतनी अच्छी, तरह से मैने और दो तीन महिलाएं और भी थी, और मनीशा ने और संतोष मैडम थी, मन्जु सिंग मैडम थी, सभी ने इतना अच्छा, अच्छी प्रकार से वित्रित किये कि मज़ा आ गया, अचार के साथ परोशे खाई हमने, कई बीच में पूडियां भी थी और कड़ी की सबजी भी थी, आलू और मटर और पनीर की सबजी भी कई लोग लेकर आये थे, सभी ने खाया और इतना आनन्द आया कि मैं बता नहीं सकती, इतना स्वादिश्ट खाना था, सभी ने खाया और खाने के बावजूद भी, हम पांचे लेडिस में सर्फिया, वो इतना बच गया, लोग अपने दुबारा दो दो बारी खाके भी, अपने घर में कई लोग वापस लेका, कि हमने खराब नहीं होने दिया, इतना खाना था, इतना स्वादिश्ट खाना था, कि मैं बता न में लड्डू भी थे, उनकी मंतरी जी के तरफ से, लड्डू और इमर्ती खाने के बाद में मिली और साथ में कॉफी भी मिली हमें पीने के लिए, जो कि फ्योर दूद में बनी होई थी, उसका कोई जवाब ही नहीं, आपको बताती, इतना अच्छा प्रोग्राम रहात का, जाने नहीं दिया, बिना खाना खाए किसी को जाने नहीं दिया, हमने मां से, मंतरी जी के निवाज से, मैं सत्यावान एक मिन्त के लिए बोलना चाहता हूँ, जो आप मुझे पर्मिसन देड़ू. बहुत इचा प्रोग्राम था, बहुत अच्छा तुनिराम जी के लास्टमेश था, उन्हों ने बबाभा साइब का गौना सुना के इतना अच्छा गाना का बाभा साथ के उपर. हलो सब लोग साथ जाएंगे सब लोग क्या जाने की बात नहीं अपने घर से आप सभी प्रोग्राम बना के आए और संडे का प्रोग्राम बनाएंगे तो सारे के बहुत का जो संडे होता है मैं डिश्टब कर रहा हूं सभी को ओनली वन मिंट मुझे दे मेरे पास कोई बंदा खड़ा है वो कह रहा है बिराम्मन से बड़ा इस दुनिया में कोई नहीं है मैंने उसका पोस्ट माडम तो किया पर लेकिन मेरे पास कैची थोड़ी ही अच्छी नहीं है तो किरपया मुझे थोड़ा बताए ब्राम्मन से बड़ा कोई है मैंने कहा ब्राम्मन से बड़ा सिक्षित आदमी है और उससे बड़ा कोई नहीं है और उससे बड़ा कोई नही है पर लेकिन यह बिरहमन मेरे पास खड़ा है अभी मैं दिखा दू आपको यह ब्रामन है और हम किसी मंदर के साथ ही खड़े है इस तो मुझे एक बार थोड़ा बताएं सर प्लीज की इस इस बड़ा कौन है कर्म बड़ा होता है कर्म बड़ा होता है मैं अपना हलो इंट्रोड़क्शन देती हूं मैं रधावाज से हूं अपना परिछे दीजे आशाराम जी अपना परिचे दीजे आशाराम जी आशाराम बड़ा बपु तो अंदर है मैं बाहर हूं जहां परिछे आश्म आश्म आस वाहत से आश्मश्म बड़ा है। जहां को परिए विन टले चाव नियुक्शन लगए लिए senda का ऩुए बार्पाटर नायो नियू का ओड़्क नेली स्वार्ट के इस्ट को डिलेश यू का अथीड़ा का डेली जास्टे फिर्ट यू प्सकति एंड आप बार्ट का जै भीद्ट टू लोई यू यू आप्ट टू अज वैं यू इंट रिखनेर टू अवर्क एंड वहालान। पर सुड़ तक मिधन भाहराण। था राग्मान। सर्व वीट प्तेप्ल दुट राफ रॉडवा थी प्रेस्टेप्टंट रुट आफ बेडि़न दूस का रख था रॉड़्ा रॉड़ रॉड़ प्रॉड़ प्रॉड़ पीध। और बेदापेपल दो नट उंदॉस दिस कांड अफ स्टेटमेंट। दरूर। कर वीदापेपल दूर्ट इंदॉस दिस कांड फस्टेटमेंट। वू इस दुपेरियर। मांु यह तैस्क्रेट। यस रमन वामने साफ अपना परिछे दीजेए है। कि मांनी मंतर जी ने चाए पिलाई काफी पिलाई काफी पिलाई यह किया किया वो तैनेवाद सर राजकुमार बडोले जी हमारे पीछ में बढ़नारा से राजकुमार बडोले जी अपना परिच्छे दीजिए तुम्हा ले इचासें सब्सक्राइब कर दिया है नमगुद्धिया सभी को जब नूँदा मैं मंदारा से बोल रहा हूं मैं रिटायर्ड चीप मैंजर हूं ब्यांक से और काफी पहले से मैं पामाजी कारिये से जुड़ा हूं हमसे बीस फिचे पुड़ा हूं अभी दो-तीन महने से मैं वीदी पीपल से जुड़ा कौन से बात किया था मेरे से जुड़ा हूं और बहुत अच्छा लग रहा है यह जुड़ने से क्योंकि हम जिस से जुड़े थे बीस पी बांसे तो यह तुकड़े तुकड़े में बाढ़ गया था और हम निरास हो गये थे कि क्या किया थे और इसी बीद यह मिला सामको फ्लैटपार्ण तो यह बहुत अच्छा है हमें बहुत खुछी हुँ रहे हैं कि इसमें लोग जुड़ते जा रहे हैं और हम भी खुद जोड़ने की कोशिज कर रहे हैं मेरे खुद के भी प्रेंट लिक्ट पे 2500 हैं मैं उनको भी कन्विंस कर कर रहा हो जूड़ते जाएंगे कारवा हमारा आगे बढ़ता जा रहे हैं तैंक्यों तैंक्यों इनमेज राजकुमार पड़ोले साब आप अपने सारे दोस्तों को यहां पर जॉइंग कीजिए और एक माहौल बन जाएगा सब्सक्राइब करता हूं कि अपना परिचेद है और अभी आप क्या करते हैं अपने बारे में बताएं राजेंद्र खड़से साब जैवीम नौ उद्दा है आपका माइक माइक फो दीजिए खड़से साब आपकी आवाज नहीं आ रही है अनूट कीजिए फुल जावनने तुम एक फोस्ट से रिक्वेस्ट है कि यह जो पीछे जो डिस्ट्रिबेंस और पीएस को कंट्रोल करें प्लीज चार मेंने होगे डिस्ट्रिबेंस में काब कि अपने बुछे बारें बताया अच्छा लग रहा है अपने पुराने दोस्ती में पिलते हुए लेकिन मैं यह मैं यहां पर ना सिकने हैं अजी नो मैं सुप्रिटेंटेंटेंट हूँ आँ सेंट्रल जीएस्टी में और अच्छा काम कर रहा हूं इस डिपारिमेंट में मैं आप लोगों से कटके सर कटके सर मैं आपका बहुत आवारी हूँ कि आपने मुझे के बारे में बताया और मैं इसमें जॉइन हूँ बहुत इदन्यवाद यह वी देपीपल का रूप है यहां पर कोई लीडर नहीं है सभी हम लोग हमके सेवा में इक्वैलिटी बर एक्वल ब्लाटफॉर्म बर रहे है भारत के सविधान का आर्टिकल 14 हमें लागू है कटके साफ लेकिन मैं इसके बारे के पुछना चाहता हूं यह ग्रूप कब से शुरू हुआ है और इसके टार्गेट क्या इसका एम क्या है कि मैं इसमें जॉइन वावो और विन इनुनाइट इस ग्रूप मैं इसके लिए सुधी राज सिंग सर को बता हूंगा सुधी राज सिंग सार ये खड़से साफ का आंसर दीजे प्लीज जी राज खड़के साब हमारा जो उद्देश है वो है सुख पराप करना एपिनेस सुख कि हम दुखी है और हम दुखी है वो हर चेत्र में है कि अगर आप सुखी होना चाहते हैं कि देश के जो संसादन है देश के जो रिसोर्स है और वो हमारे जो अधिकार है वो सारे हमको सुख प्रासकते हैं तो उन सारे अधिकारों को अप्राट के जिए शोचल पलसे सुख शर्ण है संग हिसके इसको क्लारिफिक्शन चाहुंगा ये पौलिटिकल resistance को ना आप सो सकते है कि अभू साथ आई जैसे लगब टृटिकल फ्रेंट के लोग हमारा निवदर है उनसे कि भाई हमारा जो राइट हैं वो चले गए कि आप अलग लग हैं तो आप सारे को करिए और तब साथ आए जैसे हम जतने भी पर्डिकल फ्रेंट से हैं जो लगबग हजारोवी संक्या में उसको कहते हैं कि अपना विखटे होगे एक साथ आई तो हम तो हमारा ऐसा नहीं हुआ आप बहाने बनाते हो तो आप पहले खटे होगे तो आपके बहाने खतम हो जाएंगे फिर आपको सपोर्ट करेंगे तो जो लोग हैं जो बावा साथ ने पैदा किये हैं उनको भी हम एक खटे होगे आईए जो सोसल फ्रेंट में हजारों की तरफ जो सोसल ऑर्गिनेजिस बनी हुई है या दूस बने हुए उनको भी कहते हैं कि आप खटे होगे आईए तरसल हम वीदा पीपल हैं हम को फ्रंट अहिए हम संग है जो संग miners theennes हख साम ने कहा था और जो बुद्ध का संग है और जो हमारा नैशूर संग है जो बुद nutr jest पहले करता है तो हम उसी को दुबारा से रिवाइब कर रहे हैं और उसी कंसेट वहीं कि वहीं कंसेट हमें बचा सकता है क्योंकि पहले विश्क कंसेट हमको बचा आपको दिन बदिन मज़ा आजाएगा यह ऐसा संग है कि जो बावा साब और बुद्द की विचार पर जोदिवा फुले की विचार उपर चलता है और सबी लोग इकटा होना चाहते हम जुड़ेंगे तो जीतेंगे यह उसका एक स्लोगन है करता हूं चन्नु सोंटक के साब क्या मेरी बात सुन रहे है कि रुपए अपना परीचे दीजिए लगपत सिंग सर राजेश कुमार जी साब दो नाम काभी देर सेंडरेज है प्लीज उनको लेली जी पले जी भारती साब का और इनका हो गया सर प्रमवीर सार जीडी भारती जी मैं आमने बात की है और सत्यवान जी ने भी बात की है ठीक है ओके हुआ जी मार्यच कुमार जी हमारे बीच में आजेश कुमार सब अपना परीचे दीजिए जी जांक डैम नहां गता है जी सर्मकर नहीं अर चलाब मेरी मार्केटिंग और आफ आईГटा हो ऐसे रस ऐलाबल और मोमेन्ञूट कॉम्टिय नहीं वीर फर्मा मैंने बबाबा साब के नाम से इस पो फर्म का नाम रखा है तॉर्ण करें बबाबार्टरी एंद ब्र लाइप साइट्स प्राड़क्शन है की डिस्ट्टिबुशन नहीं है आपका डिस्ट्टिबुशन प्रोड़क्शन ओके उप तो जिसमें अब तक पुरे एसी लोबी में यह फार्मासिटिकल की मैनिफेक्टिरिंग और मार्केटिंग में ही करता हूं अलोवर यूबी में जिस पे मेरे पर एक किताब भी लिखी गई है किताब भी लिखी गई है उसके रावा मैं डिक्की का पनारस का पार्मासिटिकल का ही है उसके रावा मैंने एक तो बार एलाउंसमेंट भी किया है कि अगर यूपी में कोई भी मेडिकल कैंप लगता है तो उसकी सारी मेडिसिन में मुफ में अविलिविल्टि कराऊँगा तैंक यू तैंक यू सर्थ माविर सिंग नहर साहब है हमारे बीच में मुझे मुझे बड़ी इसकी ललत लग गई है कि मैं कितना वीजी रहूं बट एक बार मिटिंग में अटेंड करता हूं मुझे जंदीगर में में रहूं चय कई रहूं एक बार मिटिंग पका टेंड करता हूं चाह मैं बस में सफर करूं कुछ बोलता नहीं हूं फिर भी मैं डेंड करता रहता हूं आपना नंबर चट बॉक्स में छोड़ दिये साथ सो नाइस आप यू कि आप भर दील चुटते रहते हैं वीजी होने के बावजोद प्रूरते हैं इसलिए अपना नंबर चैट बाइने मैंने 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 विया पीपल के चक्कर में मैंने अपना ऑफिस टाइवाराइथ 10 ब सब्सक्राइब एक अपनी फार्मा कंप्राइब एक अपनी फार्मा कंप्राइब सब्सक्राइब एक अपनी है पुर्दाओं के अंदर ही और मैं रेल्वे से रिटायड हूं बेटा समाल रहा है और मैं काफी दिनों से जुड़ रहा हूं आज नहीं मैं तो कम से टीन मैंने हो गई जो पर मैं बस सुनता रहता हूं सभी आप जैसे बानों-बावों की विचार आप से एक बार फोन में बात पुरिंदी सब्सक्राइब करेंगे बात करके नहीं कभी भी करता रहता हूं उसके लाब मैं अब चैनल करता रहता हूं आज आपके तो आप माविशिंग सार्व पर चैट्डवक्स में चोड़ दीजिए है हमारे भी गोविंदराम जी है जोड़ देता हूं आज जैस गोविंदराम साहब प्लीज इंट्रडूस योज़ेल इस ग्रूप से जुड़ा हूं इस ग्रूप से जुड़ा हूं रोजाना डेली में इसको अटेंड करता हूं और बहुत अच्छा लगता है बहुत इस ग्रूप से चुड़ने के बाद ही पता लगता है थैंक्यू सर थैंक्यू एरिमाच हमारे बीच राजेस कटके साहब है जो कि महारास का एक बड़ा पॉटिफाइक करोड का बोजेक बनने जा रहा है उसमें वो बॉडब डारेक्टर में राजेस कटके जी अपना राजेस जी मेरा नाम राजेस तुकराम कटके है अब अम्रोधी में रहता हूं और हमारा जो है ना ओनियन पॉड़र के ऊपर एक प्रोजेक्ट बनने जा रहा है तुक्रकन बेशा करें हमारे कॉंपणे का अब्चाम चल रहा है और फिलाल में मैं अभी एक फ्रमत्रे लाइस इसका फसल लेता हूं पर घंक एक हैंक ने आपकम हैं कर मैंत्रहय कटके जी हैंप पर दश एंविख नाल उब सर आवरा आम साप प्रकाश शिंग्जी तुसाम हमारे बीच में है, क्या हमारी बात सुन रहे हैं, तुसाम साथ, अन्मूट कीजिए और अपना परिच्छे दीजिए अच्छा, ओम प्रकाश शार जी, प्लीज, ओम प्रकाश जी, वसाम जी भी आगे हैं, आँ सबी साथियों को जैभीन नमगूद्धाय, अब रणी थोड़ा सा सवाल था, लोग कह रहे हैं कि मानि मंत्री जी ने, मैंने सबी साथियों से कहना चाहता हूं, देखिए, हम मंत्री के बेहाब से नहीं गए, हम वीधिक पीपल के बेहाब से गए, समाज के नाते गए हैं, ऐसा किसे को संसे हैं तो वो het हैं, जब आप ये कहते हो के पूरी दुनिया में और पूरे भारत में जो व्यक्ति समण समाज में पैदा हुआ है, यहां तक कि किसी मा के पेटना बच्चा भी है तो आप किसी को यह कैसे कह सकते हो कि वह आपका वीदर पीपल है या नहीं है और इसके वारे में करेंगे क्यों खामे का अभी करना आप करते से लिए मैंने बोलना पड़ा मुझे भी वाके सादुबार जैभीम सबीकों दा जुड़ें रहे जितने की लड़ेंगे जीतेंगे जीटेंगे जीतेंगे जीतेंगे जाना से हूं अपना परिच्छे दीजिए अलो सर जैभीम नम बुद्धा है सर जी मैं महाराष्ट्र जानना से हूं आगे यह आराष्ट्रा जानना ड्रेश्टिक से हूं मैं अलो मेरी एक ट्रस्ट लॉड़ बुद्धा चैरिटेबल ट्रस्ट है जिसके अंदर मैं सोशल मुमेट चलाता हूं अब फिलाल मैं भारतिय सविधान जम जागरतिया भियान चला रहा हूं और जो प्रकाश शिंग जी है जो परड़ी के उनके माध्यम से मुझे यह मिटिंग का आईड़ी मिला है तो उन्होंने आज मुझे नया जॉइनिंग हूं मैं आपकी मिटिंग में तो प्रकाश शिंग जी ने काफी अच्छा बूला है आप सभी लोगों के बारे में प्रोग्राम के बारे में तो मेरी आप शुरुआत है आप पहली ही मिटिंग में मैं आपके साथ हूं तो शायदा आगे चल के मैं समझ पहंगा आपको और आपके प्रोग्राम किसस तरह तरह को यह प्रोग्राम का जो कंसेप्ट है वी तबीपल का वो आपको बता बता दिया जाएगा और आप दीरे-दीरे सब कुछ सुन सकते हो समझ सकते हो और वी तबीपल के कंसेप्ट के बारे में भी आपको पता चल जाएगा धन्यवाद चंद्रमुनी साहब यस सरो करूँ और दूसरा है मंजू सिंग मंजू सिंग जी जैसे कि सर मुझे हैंडरे जभी करना हो पड़ा कि जैसे भाई अभी कह रहे थे कि मंत्री जी के उस पे नहीं गए वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं लेकिन मंत्री जी जैसे कितने सारे हैं और कितने हमें अपने घर में आने की अनुमती देते हैं पहले ये भी तो विच्चार करें न राजिंदर पाल जी समाज के लिए कुछ कर रहे हैं और ये बहुत बड़ी बात है कि वो इतने उचे पदपर होते हुए अपने समन समाज को इख तो भाई जो आए उसका वेलकम करना चाहिए हमें और अपने हिर्दे को इतना बड़ा विशाल करना चाहिए कि जो भी आए उसमें समाज आए और हमें जो हमारे समाज के लिए हमारे अपने घर के दर्वाजे बिलकुल खोल दे उस्से बड़ा हिर दे तो किसी का हो ही नहीं सकता तो ये देखी आज हमारा कितना मान सम्मान वहां हुआ और मंतरी जी पूरे दिन हमारे साथ बैठे रहे हम सब का होसला आफ जाई करते रहे और किसको इतना टाइम हा आज की भाग दोड़ वाली जिन्दिकी से भाई आपके घर में अगर कोई प्रोग्राम हो तो आप भी समय यह पघूए तो मंतरी जी हम से पहले वहां की व्यवस्था ठीक कर रहे थे वहां की व्यवस्था को खुद देख रहे थे और तब से और जब तक मीटिंग हो गई सब लोग उठकर के आवी गए लेकिन मंतरी जी फिर भी मही पड़ थे लास्ट आजमी को भी उन्होंने विदा किया है तो उनकी उसको के आप ये कैसे क्या सकते हैं लेकिन बार बार मंतरी जी की बात न लाके समाज आपका नाम भी बार बार लेते हर आदमी अपना अलगने को बहुत अपश्य क्या हुआ खराए के पात्र है यह चर्चा यह पर कदम परते हैं अधी बात बात बताना चाहता है बात साहब ने कहा है कि ग्लोरी टो दोस हुआ रेड़ी टो सैक्रिफाइज इवन देर लाइफ और सेक आप सोसाइटी वो धन्य है जो कि अपना तन मन धन और अपनी जान तक कुर्वान करने के लिए समाज के लिए कुर्वान करने के लिए तयार रहता है ऐसे लोग है और भुद्ध का एक वचन है इसके उपर द्यान मत दो मैंने क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ज्यादा इंपॉर्टन है हम लोग अगर इसमें पार्शन करेंगे तो यह संगतन यह जो संग है यह आगे चलेगा हम लोग एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे हमारे बीच का जो मनमुटा है व आप तो कापी पुराने हैं पर अपना परीचे दीजे प्रकाश सिंग जी नमदाय जैवी माप ट्रावल में हूँ नहीं मैं पहुंच चुका हूँ मैंसल प्रकाश सिंग फ्राम यूपी मरदवाद और मैं लगातार जब से वीदेपल स्टार्ट हुआ है मैं इसका हिस्सा हू जो भी मैं कर पा रहा हूं करने कोशी परता हूं उसमें में लगा रहता हूं thank you sir huh और वह बहुत पुराने पर मैं चाहता हो कि वह इंट्रिडूस करें जैवीम नवोगुद्दा है जैवीम नवोगुद्दा है जैवीम नवोगुद्दा है तिलक राज सीपी डबूडी में कारे रहत हूं गुलाव सिंग जी की वज़े से जो है मैं वीदा पीपल से जुड़ा और मुझे बहुत है और वी का वी का जो है वीजाल गौतम जी आपका माइक मूट कीजिए विशाल गौतम जी सारे समण समास के लोग तो जब हम हम आ आ जाता है तो मतला हमंबढ़ा संख्यबल में हम हैं और जैसे ही हम हमें यह समझ आएगा हम जोड़ेंगे लोगों को तो सारी हमारे हमारे अनुसार आने सुरू हो जाएंगे अपने आप तो ये बिलकुल सच है हमें जोड़ना है जोड़ना है और मेरा प्रियास यह है कि मैं जादा से जादा लोगों को जोड़ू और खुद भी जो भी मुझे मतलब जो भी मेरे से बनेगा जैसे मैं ऑफिस में हूँ तो मैं ऑफिशल वर्क में बहुत अच्छी तेवाई दे सकता हूं और वो मैं उसके लिए तैयार हूं जब भी मतलब मैं बिलकुल रैडी हूं हर समय धन्यवाद थैंकि उरिमत शर हमारे भी प्रिति बंस्रोड मैं है मैं विसे गुजारिस करता हूंगि प्रिपए अपना परीचे दे उतरे परीति बंस्रोर मम अनम्यूट किजिए फ्रितिं बंसौर मैं कि ये परकाश शिंग तुसाम सर आपकी बाद अधुरी रही तिक रुपया अपना परिचे दीजिए प्रकाश सिंग तुसाम सर अन्मूट किजे नवब दाय सर नवब दाय जाए मिन्स अंसर हम तो जोड़ने जोड़ने के काम कर रहे हैं सब लोगों को जोड़ रहे हैं अपने से जितने हमारे पास की जिले महारास्टर के मुख्षे जिलों से मैं लोगों को इंट्रिजूस करना चाहरा था वह अभी मैं परली बैजनाथ तो सर मैं यहां पर नगर परिशत में गर्म चाहरी हूं रेकॉर्ड में रेकॉर्ड वागा है हमारे आपको किसने इंट्रूस किया यहां पर सुधिर रा सिंग जी नहीं इंट्रूडिश किया वैसे अच्छा यहां जैविम नौ बदाए हमारे बीच वीर सिंग आनन्द साभ है वीर सिंग अनन्द साभ अपना माइक खोलिये और अपना परिच्छे दीजे हलो सर यह यह प्लीज जैविम सार नमा बुद्धा मैं वेर सिंग आनन्द साभावाद गाजाबाद से हों जी हाँ यह सर यही मरा परिच्छ है थैंक यू थैंक यू वेरिमस्ट यह सोलुशन है हमारे बीच में कि यह सोलुशन कोने प्लीज अपना अन्मूट कीजिए अपना परिच्छे दीजिए अलो क्या मुझे सुन रहे हैं आप आप विशाल गौत म सर विशाल गौत मैं है फिर आज मुरादवाथ शे पहली वार प्रतिवा जी जुड़िये उनको इंट्रूइस करा दो आए यह से अप इंट्रूइस बुलाई प्रतिवा जी आप सुन पा रहे हैं गाज यावाज से निर्देश भारती है निर्देश भारती है आज सुन पारी हूं मैं हाँ प्रतिवाजी आप है लो जी प्रतिवाजी वीडियो आउन के अपना मुझे ये संग अच्छा लगा कि इतने बड़े छेत्र पूरे देश में हम लोग कहीं न कहीं जुड़े हुए हैं और जो हमारे महापुरुस्ते उन्होंने बलिदान किया हम लोगों की इसकी को एक अच्छी पोजीशन दी तो आगे भी मैं ये चाहूंगी हम लोग ही मिलकर के अपने समाज के लिए कुछ अच्छा करते रहें टाकि कहीं जो अभी भी गाउं में बहुत तो दवे कुछड़े कुछड़े बचे हुए हैं उन्में सिक्षा का प्रसार हो सकें और वो लोग भी आगे भड़ सकें तैंक यू तैंक यू एर्मच नितिन कुछेगर साब अपना हैंड रेस किया है नितिन कुछेगर साब अन्मुट किजिए नमस्ते जैविम नमगुद्दा है जैविम नमगुद्दा है अब कहा से हो हूँ मैं हडप सर पूने से हूँ मुझे सोंटेक के साब ने इंट्रूस किया है अच्छली मेरी ये दूसरी मीटिंग रहेगी पहले मीटिंग लास्ट पीक में मैंने आएवा जैविर संक जैविरसंग जी जैवीर संग जी अपना माइक पोलिए मैं जैवीर सिंग यूपी में डिश्टिक अमरवा से और मैं बेसिक में टीचर हूँ और विद्या पुपल जब से चल ला है उसके दो तीन महिने से तो उसे मैं कंटिनू जुड़ने का प्रयास करता हूँ और बाकी साथियों को भी इसमें जुड़ने का प्रयास करता हूँ क्योंकि उनसे प्च्छा लगा हमें इसलिए हम जुड़ते हैं प्रयास करते हैं कि अपने समाज को एक हो जाना चाहिए आजे जलवान सर जाए यह सूलिय है हमारे जिला हमवा से एस स्थी पेटवा हमने जिए अलफर एस सिसन है उसके उनको प्राद ध्यक्स जूड़े हो हैं श्री वर्म सिंग जी आज बुला ही नहीं हो आदाने वर्म सिंग जी जी सर जैविड जी जैविड तबीको नमोब दाए जैभीम जैभीम सर वरंच सिंग और अमर्वा से हूँ यूपी से और एस एस टी बेसिक टीशार्स एसोसीएशन जो उत्रप्रेस में काम कर रही है बेसिक सिक्सकों के लिए मैं उसमें जिलादेस का जिम्मेदारी समाल रहाँगा और मैं देली तो नहीं लुपाया हूँ अभी लेकिन मुझे मैंने सुधी राज जी की वीडियो बहुत देखी हैं सुनी हैं और आपका कंसेप्ट जो है वो बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन है यही कंसेप्ट जो है हमें सब्सक्राइब करता हूं कि क्या आप चलाएंगे आप दो-चार लोगों को परिचे करा दूमें जलान सर अजय जलवान सर लग रहा है वो लेफ्ट कर गए है उनको कोई पेशंट आ गया होगा तो आप अब नहीं न्यू लोग है उनको में इंट्रूडूस करा देता हूं सर आप बाहर के लोगे पहले उनको प्र प्रादिक हैं सरे हमारे पीच में प हैं अनिता अनिता गवई जी अपना माइक अन्मूट कीजिए अपना परिचे दीजिए और चंशिप में बात कीजिए अनिता गवी मैं अनिता गवी मैं हमारे पीच शुवांगी मालकेड मैं है तो की यहतमाल से मैं उनसे विनंति करता हूं कि अपना परिचे दे और अब आप क्या करते हो और आप को यह कैसा लगा वीदे पीपल इसके बारे में अपनी शंशिप में बात रखे शुवांगी ताहिए मेरा नाम शुवांगी मालकेड मैं यवतमाल से बात कर रही हूं और फर्स्ट टाइम मीटिंग में जॉइन हुई हूं इसलिए आप सभी का धन्यवाद आप सभी के मारग दर्शन पर हम चलेंगे जैभीम क्या करते हैं बताओ अब फिलाल तो सर हम डियाएसी से ट्रेनिंग लिये हैं चालीस मेला है चालीस लोगों की डियाएसी ने बैंकों में लोन केस भेजिये से में जीपी की तो उसी पर अभी हमारा काम चलुए वो लोन के थोड़ी बहुत सैंक्शन हो गई है लेकिन मिलने की है थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है नहीं तो हमारा हमारा चालीस महिलाओं का ग्रूप है और वो अगरबत्ती मैनिफेक्चरिंग करना चाहती है जैसे कि हर्षदीप का मड़े सर ने कमिट्मेंट किया है कि अवत्माण में अगरबत्ती का क्लस्टर चालू होने वाला है तो इसी पर हमारा काम चालू है चालीस महिलों का संगटन संगटन है उसका पहला भाग जो है चालीस महिलों का एक संगटन गरबत्ती का कलस्टर होने जारा है जो कि इंडिजियल लेवन पर करीब तेर्लाग का इंडिजियल उनका एक यूनिट होगा और एक ही जगे पर चालीस यूनिट शुरू हो जाएंगे अब उनको सुभेच्चा देते हैं और शुवांगी मैं आप जूड़े रही है और सभी महिला को इस वीड़ पीपल से चोड़ी थैंक यू सर् काटके सर्म आटके सर्थी शुवांगी मैं से बताएए कि मैं तीन दिन मीटिंग हो प्लिया है अब शुवांगी मैं दस तारीक बीस तारीक और तीस तारीक को तीन दिन खांसकर महिलाओ का स्पेशल प्रोग्राम होता है इसमें आपको इन्टोड़ेस्टी से इस सभी को मेरा जैभीम नमबुद्धा है इस समय ओनलाइन हमारे सभी बाही भान मारदरशक लोग खास करके हमें जो हर रोज प्रेज़ना देने गाइड करने वाले आदर ने कटके सर यह प्रोग्राम से मैं कई दिनों से जुड़ा हूँ और इस जुड़ने से बावजुद मैं खुद को बहुत लगी समझ रहा हू हुई और मुझे बहुत प्रेज़ना मिल रही है इस प्रोग्राम से कि दिन भर दिन मैं अलग-अलग चीजी को समझने की कोशिश कर रहा हूं इस प्रोग्राम से और आज का जो यह टॉक था खास करके बता गया कि हमारा जो संगटन मजबूत होने की कितनी जरूरत है और अगर हमारा संगटन मजबूत नहीं होता है तो जो सविधान के बारे में हम जो बाते करते हैं सुनते हैं लिखते हैं पढ़ते हैं कि बाबा सविधान की ताकत बहुत है लेकिन अभी टॉक में जो सरने बात रखी है कि सविधान की ता संगटन नहीं है तो फिर सेविधान की ताकत कुछ भी नहीं है यह मुझे बहुत अच्छा लगा आज का टॉपिक का एक सब्जेक्ट और संगटन की ताकत जो सीख समूदाय के ऊपर एक उधारन देके बताया गया वो भी मुझे बहुत अच्छे लगी और इस प्रोग्राम स कितने भी हम ताकतवान बन सकते हैं मैं खुद मैं परिचे देता हूँ मेरा अभी कि मेरा नाम है पूरा विनोत शिवाजी गायकवाड मैं महाराश्टर से उस्वनाबाद जिस्टिक से हूँ और मैं खुद मेरी बेबी दोनों हम MSW सोशल वर्कर है और स्पिरूचल हम टीब वहां से जुड़े हैं और हमारा जो में उद्देश है ओ है अट्रोसिटी के उपर काम करना जन जाकृति करना महिला सबली करने के लिए काम करना और खास करके रूलर डेवलेप्मेंट के लिए हम काम कर रहे हैं इस करोना के दवरान हम लोगों को बहुत सारी मदद कर चुक अखले सब्द कर रहे हैं औंको मैं समय ठैक्यू देता हूं और आभी सब्सुनी वाल लोगों को मेरा बहुत सारा जे भीम ठीकel अशलों मच सब्सक्राइब और प्रफेसर परमखोपे साब सर क्या मेरी बात सुन रहे हैं परमखोपे जी अपना माई को लिया और अपना संचिप में परिजय देकर बात कि कट्रे साब वो जो लोग ना उनमें हैं दिखाई दे रहे मुझे तो आप पूछ लीजिए वो परिशन दे देंगे जैसे धरम माहे जी हैं और भी के लोग हैं जो पूछ लीजिए तो पहले उनका ले लिजिए क्यों टाइम जादा होगा उनको परिशन नहीं हुआ सबसे पहले तुम्हें सभी को रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे बीच में आज जो भी नए साथी हूंगे रुपए अपना हैंड्रेस कीजिए या फिर आप सीरा परिशे दीजिए जो भी नए हैं आज कि यहां पर मेरे लीस्ट में करीब अठाना लोह को उसमें संठीं यह उत्ति बारार लोगों नहीं बात किये से लोग बाकि है जो बाकी है और नहींद pourra हो आज आदर्निया कटके साब जी ने मुझे जॉइन किया है आपने बहुत अच्छा ये प्रयाश शुरू किया है वी दपीपल इस लोगन से हम जुड़े हैं और इस प्रोग्राम में आदर्निया सुधिर सर्जी बहुत अच्छा मार्गदर्शन कर रहे है खड़ से साब तो बुद्जिजम के थ्रू हमें और सविधान के करीब जा सकते हैं तो जैसे हम पाली के पाली का ग्यान प्राप्त करते हैं तो ज्यादा सविधान हमें समझ में आता है तो पहली बात तो यह है तो सविधान समझना चाहिए उसके बाद हम पाली सिखेंगे उसके बाद हम बुद्धिजम सिखेंगे तो बाबा साब बाबा साब ने जो हमें भलूम 16 दिया है 16 में जो भी पाली का ग्यान दिया है वह वह भी पढ़ दिर्ग है तो यह वात मैं कहता हूज कि यह से हमारे महारष्ण में हिसे माल-भारती में होता है कि मंदल जो है उसमें जोबी नहीं रही किताबे में बनते समय उच्शलाबस सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना चाहिए जो भी हम पड़ाएंगे पड़ाएंगे तो उसमें अगर रहेंगे तो सभी बच्चों तक जाएगा और यह सभी के लिए किताब है माराष्ट में उसमें हर एक लेशन में अब बढ़ाता हूँ इसके साथ चासर यह सब्जेक्ट और मेरा है इसमें मैंने निट्षेट किया है अभी इलाल पीएटी का काम चालू है लेकिन यह पीएटी वेटी तो होते रहेंगा लेकिन जब तक हम जुड़ेंगे संगटन नहीं होगा तब तक कुछ काम अच्छा नहीं हो सकता इसलिए हम इस संगटन में सभी लोग अच्छा काम हम भी आपके साथ है सभी सभी जुडेंगे तो अच्छा काम होंगा धन्यवाद आपका शुक्रिया कट के साथ थैंक यहां पर कापी सारे हैं प्रजावती पंडित जी है मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इंट्डूस कीजिए प्लीज अपना वीडियो खोलिए जैविम सार नवो बुद्धा है वीडियो खोलिए मैं जैविम सार नवो बुद्धा है मैं एक हाउस वाइप हूँ और बंते प्रशिल रतन जी ने हमें इस ग्रूप में जुडाया है और हम नाकू से बात कर रहे हैं अच्छा लगता है कि अभी सविधान के उपर भी एक ग्रूप बनाया और अपने लोग जागरुत हो गया है मतलब इस माध्यम से अगर हम लोगों के समझ में भी आ जाएगा कि सविधान में क्या क्या चीजे हैं और हमें इसके लिए कैसे क्या करना है कैसे अपने हकों के लिए कैसे बाबा साहब ने हमें तो सब न्याय समता बंदुत वह यह सब सिखा तो दिया लेकिन हम लोग अपने अपने में ही लगे वह मेरा है यह उसका है इसी में लगे आज का जो सत्र था उसमें मैं बड़े लेट से जुड़ी थी और सर के विचार दिन दूसरा कुछ सेक्शन था तो मैं बीच में छोड़के चली गई थी और अभी इससे जुड़े हैं तो सब चीजों का नौलेश बढ़ेगा और जो भी अपने समाज और सविधान के बारे में जो सब चल रहा है उसके लिए जागरूत रहेंगे थैंक यू जैवीम आपके जितने वे लोग होंगे जो आपके साथ काम करते होंगे उनको भी इन से जुड़ाइए और अपना नंबर चैट बाक्स में छोड़ दीजिए हमारे बीच इस सोलूशन है रुपया आप बात रखे और अपना नाम बताईए नाम और इंट्रूडूस कीजिए अपने अपना यह कटके ना अरेंज की लगाइए अलो अ मैं यह स्विलीज अलो मैडम अपना माइक माइक अन्मूट कीजिए माइक कीजिए प्रशापती जी अपना हैंड वो डाउन कर लेजी यह सोलुशन मैंने माइक अपना बंद कर दिया है आपका हैंड भी रेज हैंड को भी डाउन कर दीजिए हमारे बीच मुकुन ताटे साहब है क्या आपका हैंड रेज है रुपे अपने इंट्रूडूस कीजिए अपनी बात रखिए मुकुन ताटे साहब अपना अन्मुट कीजिए अन्मुट कीजिए सर अटे सर हां जयविम सर हां जयविम नो था बूली बूली मुकुन ताटे परली बजनाथ इस्ट बेर महरास्टा सिवाथ कर रहा हूं अश्ट परली बजनाथ बीडिस्टिक्ट महराथा से बात कर रहा हूं अलो अश्ट आश्ट मैं शिल्पकार बहुदेशा वाइस ओए संस्ट का अधिक्षिए उसर तो चलो अधिक्षिए उसर मैं है अलो है येस येस अश्ट मैं शिल्पकार बहुदेश वाइस उस्ट का अधिक्षिए उसर और सुच्चिछ लोगा करता हूं सिर्में कि अपना माइक बंद कर लिए साके जी अभी जो भी है आज जो नहीं जुड़े हुए उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि अपना हैंड्रेस कीजिए और अपनी बात परिच्चे दीजिए जो भी साथ ही नहीं हैं कि काटके सब मैं विरेंदर साहा उत्राखन सबी लोगों को मेरा सादर जैविम नमो गुद्धाय हमारे भाई कुमर भारती के नाम से जुड़े हैं किर्पया उनका प्रिजय लीजिएगा कीजिए इंट्रोडिस की जय को सिरकफया कुमर vступ कीजिए अगर हमारे आवाद फिन रहे हों तो किर्पया आस अपना पुरेच दी जैसे कल बाही ने वहीं जी देशन करा है मुझे इस मेटेंग में चुड़वा है। मैं टाहर दिल से दंद्या बाद करता हूँ। आप दोगुना है वेल्ट संगठन में चुराने करती जाया है। हलो। जी सर्थ आवाज नहीं आरी सर। आरती साहब। जी सर्थ आवाज नहीं आरी। कट-कट क्या रही आवाज। हाँ की। भूलिये भूलिये आरी है। यस। तुसर मैं उत्राकरण सब्सक्राइब। हाँ। जो हमारा मार्ग दोजन कराए बड़े भाई नके रहा है तो हम डन्ने घा करता हैं जैबी नमवुद्दाइ। यह हमारे बीच रवीश आनन जी है। रवीश आनन साब प्लीश अन्मूट कीजिए। रवीश आनन जी क्या मेरी बात सुन रहा है। आज के आज के प्रोग्राम में जो भी नए साथिये उनसे में फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूं कि रुपया अपना हैंड रेस कीजिए या सीधी बात कीजिए। यहां पर दो प्रोग्राम मैंने अभी तख देखे हैं जो भी तो यहां पर एक हरसदीप कामडे साथ का समता पर्व बोलके बहुत अच्छा प्रोग्राम चलता है। उसके बाद हुआ हम उसके यह हम भी समय हैं समता परोग्राम यह वाला भी हम जो वी द पीपल वाला प्रोग्राम बहुत अच्छा कंसेप्ट और यह हमें वर्ड लेवल तक पहुचाएगा। मैं सर्व भोष स्रायना करता और तहें दिन से स्वागत भी करता हूं और इसका प्रचार भी पुरुंगा। थैंक्यु थैंक्यू पामदावने साथ बहुत बढ़ी है। कि पूंकुन मुकुन्द बंसोर नावाचे कुनि तरि वेक्टिया आयत। कुरुपाया तर्णी आपला चेहरा दिसु द्यावा पूर्ण शेरिण नकुर्ण मुखुंद अन्सोर साहब हाँ तर्णी व्योस्तित नाई तर्णी वीडियो लावले तर्णी हाँ सर जैभीम जैभीम नुद्धाय पूर्ण तुम्हें अप्पाव दिसताई सगड़े मुझे कुछ बोला गया सर मैं सून रहा था आपना परिचे दीजिए सर पंसोर साहब जी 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 मेरा नाम मुकुंद बंसोर है सर मैं दुरुग चत्तिजगर से हूं और भारती सविदान स्विशन समीति का एक ठोटा सा सिपाई हूं और आप लोगों को बहुत बहुत और दन्यवाद आप लोगोंने जो कार्य किया है हम जुड़ेंगे और जीतेंगे और ये कार ये भारत के लिए पुरी भारत के लिए मिशाल इसी सब्सक्ति के साथ मैं इसकार्य को आगे बढ़ाने में लगे हुए आपके यह साथ और अब तो मेरे घर में आती आया तो मैं उसी के खूची में बहुत ज्यादा कुछ और मगन हो गया हूँ आप लोगों ने सभी ने बहुत आशित दिया इससे मेरा पईवार भी बड़ा गदगद हुआ आपके आशिरवात को चुन कर तो आज मैं कुछ भोड़ने के मोड में नहीं हूँ और मैं कल से आपके साथ कंटीनियू रहूंगा सर इनी सब्सक्राइब थैंक्यू थैंक्यू बंसोर साथ फिर से हम कहते हैं आपकी नाती को अच्छी लंबी उमर मिले और वह बावा साथ के आंदोलन में वह सुरू से जुड़ा रहे हैं यही हम सोचते हैं जुड़े हुए हैं वह एक वार इंटरेशनल से एक हो है और भी वहां सर्व उसी तरह बारात मैं इंटरेशनल लेवल से अगर कोई है तो कुर्पे आप अब हैं तो बुली आप जब हाव बोलेंगे ने तो सब्सक्राइब हम तो कभी भी आपको इन्वाइट करना है सर यस फ्लीज धरम माहे जी माहे साथ जयभीम नौबधाई जयभीम नौबधाई शॉरी आपको देर से हमने आमंत्री किया है प्लीज ने कोई बात नहीं कोई बात नहीं मैं नया नहीं हूँ मैंने तक्रिमन पांच-छे बार जोईन किया है पहले भी और सभी बहुत अच्छी बात करते हैं मेरे दिमाग में एक बात आई है अगर आप इजास दें तो मैं बोलू हमारा जो मसला है जैसे सुधी रासिंग जी ने कहा कि आओ जुड़ें जितनी भी संस्ताइं हैं जितने भी जुड़ चुके लोग हैं उनका ये नारा है कि जुड़ेंगे तो हमारी कामजाबी होगी मैं यह सुचता हूँ जो मेरा अपना अक्सपिरिंस है जो मेरी सोच है वो यह है कि लोग जुड़ते क्यों नहीं क्या वज़ा है पहले एक जो इंटिड्यूस किया उन्होंने बात की कि पहले विधान के बारे में जान ले धम के बारे में बात बाद में पता कर लेंगे इसलिए मैंने दिमाग में आए कि मेरी मेरी बात को क्रिटिसम ना समझा जाए मैं सर्फ यह करने आता हूँ कि अगर हम धम को समझेंगे अगर हम धम को समझेंगे अगर हम धम को समझेंगे अपना माइक बंद कर लेजिए बेने को रुमाजी बोलें सर बोलें यह सर कंटिनी कीजिए प्लीज हम सर हम को इकठा होना है सबी हम चाहते भी है और हम कहते भी है लेकिन क्यों नहीं हो पा रहे इसकी एक खास वजह है भी हमारी जो मुश्कलाएं वो सभी की एक हैं जब हम बात करते हैं तहां वही बात करते हैं कि हमको दिक्त क्या है मैं जिस संचता हूँ कि जब तक हमारे बीच में धमक्या समझनी आ जाता धमके बारे में हम जान नहीं लेते जुरूरी नहीं कि हमको भड़ती करनी है धमकी लेकिन उनकी जानकरी होना बहुत जुरूरी है हम अगर हम एक धमके लोग होंगे तो हम एक संच के भी होंगे अगर हम एक धमके हो गए हम ऑट्रमेटली एक संच के भी हो जाएंगे संच का मतलब आप सबी समझते हैं कि संच कचको बोलते हैं अगर हमको चाहिए कि धमको भी जैसे बावा साब की जो खास्यत है उनकी खासित है वो पूरी जिन्दगी हमारे लिए लगाई है उनकी जिन्दगी का या उनके विचारों का कोई भी पहलो ऐसा नहीं है जो हमारे फाइवे में ना हो जो हमारे एकट को ना होने देता हो इसलिए हमको सियासत में भी रहना है हम को समाग्ग मसणों पकी रहना है हमको धर्म को भी साथलेके चलना है धर्म मैं अपनी बात नहीं कारा है ध्म की बात करता हूं. हम ध्म को अगर साथ लेक worth चलेंगे तो हमारा जो एकठ है उसका मकसद हो हमने एकठा कियो होना जब तक हम भाम को नहीं समझेंगे हम अपने मकसद नहीं समझेंगी तो हमारा कठा होना मुश्कल ही नहीं ना मुम्कुन होगा इसलिए हमको दो बातों पर ध्यान रखना चाहिए जैसे सुदीवी साहब ने पहले का है मैं उनकी सभी बातों से बहुत मैं जो समझता हूँ कि हमको अपना मकसद समझना चाहिए कि हमारे हक क्या है हमारे हकु क्या है वो हमको तब ही मिलेंगे जब हम एक धम के सत्री के नीचे आएंगे तो हमारा काठी हो जाएगा हमारे हक भी हो जाएंगे और हम एक इज़त की जिंदगी एक फकर की जिंदगी हम जी सकेंगे और हम फकर से जैवीम नौमुदाई कह सकेंगे जैवीम नौमुदाई बहुत-बहुत धन्यावाद भीजी आपने मुझे टाइम दिया थैंक्यू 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 वेरी मच्छ सर दरंद सर यहां पर अनन्द तुरुप्ति राओ जी का हैंड रेज है मैं मैं एक डेटा साइंटेस्ट हूं और मैं टाटा कनस्ट लिए काम करता हूं और मेरा जो सामाजिक प्रूप में जो कार है वह यह है कि मैं महला सम्रिद्दी और महला सिक्षा के लिए योगदान कर रहा हूं और मैं अपने ग्रामिंड इस तर पर यह सोचता हूँ कि हां यहा पढ़ गई बार्मी पढ़ गई उसके उसकी शादी कर जाते हैं यह जादा सोचा जाता है तो मैं वहां पर एक प्रियासरत हूं और महां पर कोसिस कर रहा हूं को महलां को जादा जादा सक्षा की तरफ अगरसर किया जाए और उन पर विकास के लिए आगे उन्हें बढ़ाया जाए क्योंकि महला जो एक है मूल है पूर्ब यह कहना चाहिए पर्थम सिक्षक जो डॉक्टर गिम्रामेड करने भी कहा है कि हाँ पर्थम सिक्षक महलाई होती है जो हमारी माहा होती है तो मैं यह मानता हूं कि अगर फिफ्चत होगी और और सारी चीजह होंगी तो हम कहीं ना कहीं आगे बढ़ सकते हैं और आगे कुछ ना कुछ कर सकते हैं तो उस दिशा में ुथ क्यों एक पुछ नहीं पढ़ना चाहते हैं तो बावा साब के दिये हुए तीन शब्दों को सिर्फ अगर अगर अपने जीवन में अगर अनुपालन अपना कर लें तो जिंदगी बदल सकती है बावा साब ने पहली चीज कही है कि शिक्षित बनो यानि कि अपने आपको शिक्षित कर लीजे ताकि आपको यह पता चल जाए कि आपके अधिकार क्या है आपको किसके लिए लड़ना है क्या करना है दूसरी चीज बावा साब ने वो ली है संगठ हित्र हो आपको संगठन करना है क्योंकि जैसा कि आवि आप आपी पूरแहल रिद हो बहां करें Öz Charlem Southern तो आप कुछ नहीं कर पाओगे तीसरी चीज है सिच्च तरो संगर्ष करो संगर्ष का मतलब यह नहीं है कि हमें अपने लोगों से लड़ना है या कि अपने लोगों को जोड़ना है और संगर्ष इसलिए करना है कि मैं अपने अधिकार को पैसे पाचतिक. शिक्षा हो गई, संगठन हो गया, फिर संगर्स करना और अपने अधिकार को पाने के लिए लड़ना है जहां पर हम मतलब समझ नहीं पाँ रहे हैं चीजों कों जहां पर लगता है कि आरे एक दो लोगों की बात सुनें का कौन तो बहाँ पर हमें संगर्स करने की ज़रूरत है और सारी की सारी चीजों को समझने के बाद एक चीज जो मेरे मन में आती है वो दो लाइनों मैं खतम करता हूं अपनी वात को वो यह है कि तट पर बैठे बैठे तेरे हाथ कहां कुछ आएगा तट पर बैठे बैठे तेरे हाथ कहां कुछ आएगा रत्न मिलेंगे तुझको जब सागर के तह तक जाएगा कुछ ना हाथ कुछ ना आए हाथ समझना दुग की अभी अधूरी है चाहें कितना भी मुश्किल हो पहला कदम जरूरी है पहला कदम जरूरी है इसी बाणी के साथ मैं अपनी बाणी को गराम देता हूं जैवेव नोर्गा प्लीज अपना मोबाइल नंबर चार्ड बॉक्स में छोड़ दीजिए जी बिल्कुल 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 येस येस तो नाइस अभी और कोई साथी नहीं है तो क्रिपया अपना परीचे दीजिए कोई नहीं आज जुड़े हैं प्लीज हाँ रगुनात अहिरवार सर अहिरवार सर जैवीम नमबुद्धा सर नमबुद्धा जैवीम सर बुलिए सर मैं रगुनात अहिरवार मद्ध प्रदेश बोपाल से बोल रहा हूं मैं यहाँ पर सिविल कॉंटेक्टर हूं ये मेरा छोटा सा परिश्य है सर माता जी कनो के प्लीज अन्म्यूट कीजिए प्लीज अन्म्यूट कीजिए माता जी कनो के रिटायर रेलवे स्टेशन सुपरिंटेंडन और 17 साल हो गया रिटायर हो करके अभी मैं इधर बसपा की पॉलिटिकल फिल्ड में काम करता हूँ लेकिन आपता है जो वीडी पीपल का निशन जो है इसमें हम पच्छा मसूस हो रहा है इसमें मैं इस से जुड़ा हो और जुड़ा रहोगा ऐसी मेरी इच्छा है कि ये संगतन अच्छा बढ़े दिन दूनी राज चोगनी बातार है इतनी बात कहते हुए आप सब को धन्यवाद दोते हुए अपनो बात खतम करता हूँ कि अपना नंबर चाइड़ बाक्स पर छोड़ जिए तो कि संगठन है हमारा संग है हमारा संगठन नहीं है और को नए साथी है हमारे बीच हिसार से जैसील सर है जैसील सर प्लीज सर मैं तो पहले से जुड़ा हुआ हूँ आप जुड़े है शिक्षा ग्रेंड कर रहा हूँ आप लोगों को देखके बाक्ति आपने बुलाया तो सभी सम्मानी सात्यों का अभिदंदन है कि जैदीए नोहां बोता है कट के सब का विल राज्टी का विल इंदन है थैस से दो उड़े हुए उनका भी अभिनिंदन है और मैं आप लोगों के साथ काम करी रहा हूं इतना ही बनता है तरहा हूं आप लोगों का जो भी आदेश रहता है वो में मान के और अपने यहां इसार से जो सत्प्रकाश्ची हैं उनके साथ पर ग्रेंट है अब लोगों का इनी बातों के साथ मैं रेल्वे से रेटायड हूं एपनी बातों के साथ मैं अपनी वाने को ब्रेटायड हूं आपका बहुत बढ़ी है इंटर्नाशनल लेवल पर कोई और साथी है तो कुर्पया मैं उनसे आवंत्रीत करता हूं उनको कोई यूके यूएस से कोई है सुधीर राज सार करमवीर सार अधूल चाटके साथ जी जी काटके साथ है यस यस आगे की कारवई आप करेंगे आप कोई बात नहीं करवा लेते हैं परिचे का रावंड खतम हो गया है परिचे का रावंड जो भी बिलिंग ली है उनको आमत्रीत कर सकते हैं करो हो सात आपना उसकते हैं अपना परिचे के चूड़ गया है वह साथी अपना वैंड में हैं करकेब्स करके त में अंपना परिचे रखISA मैं एक संग का सदस्य हूं और साथी साथ प्रोफेशन में टीचर हूं और आप सभी साथियों से लगवग पिछले दोड़ाई मेनेसर में जुट रहा हूं मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे लगता है कि लोग कांत्रिक जो रेपब्लिक जो पहल है संग के रूप में वो हमें हमारे अधिकारों की आखरी सीमा तक ले जा सकती है तो इसी परचे के करम में मैं चाहता हूं जो भी साथी छूट गए हो या जो नए साथी आ मैं स्रेक कांटरंगीला कांपुर से लूल निवांती आपुर से हूं आज पहली बार आपके आज पहली बार आपके आज चाहा हूं जो ने कंसेप्ट बहुत अथे लगा और सिंपल बहुत की बांदी और मैं आगे बजोड़ा रहूंगा आज मैं पहला गिन है तो भी इस हलो अनो के सर अधानी आपना माइक म्यूट कीजिए अनो के सर प्लीज हलो जिस भी साथी का माइक ओपन है प्लीज उसको म्यूट कर ले अधूल साथ के सर जी सर जो अभी हापुर से अब इंट्रोडेक्शन दे रहे थे उनसे कि वह अपना चैट बॉक्स में अपना मुबाइल नंबर ड्रॉप कर दें जिन साथी ने अभी आप सर आपने अभी आपुर से जो इंट्रोडेक्शन दिया है प्लीज अपना नंबर चैट बॉक्स में अपने नाम के साथ इसके अलावा हमारे कोई भी साथी हैं तो वह भी अपना पर्चे दे सकते हैं जो छूट गये हूं मुरादबाज से वीना जी जुड़ी है काफी देर से मैडम परिजय जी अपना प्लीज ओके मैं वीना मैं मेरी आवाज आप सुन पा रहे हैं कि अपना पर्चे दीजिए और अपनी बात भी रिखिए यह सर कि अब जाब हिम नमों कि था है सर जाब हिम मैं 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 फीने सिंग अधिकने इंटर कॉरेज मुरादबाद में लेक्टरान हूं सर और वाइस वाइस फिस्पल भी और सर मैं काफी दिन से आपके इस प्रोगाम से जुड़ी हूं आपका क्या हम सब का प्रोगाम है सर बहुत अच्छा लगता है एक यही हम सब का एक मिशन है एक मोटो है जो हमारे बाबसाहे हम सब को देगे गए हैं कि संघर्स करना है संगठित रहना है और शिक्षित होना है तो सबसे पहले हमारा दाइद कि अब शिक्षी क्षित होने का संगठित होने का और अपने करतवयों के प्रति हम निष्थवान बने रहेकर हम आगे बढ़ते चले जाएं ऑर अपने इस जो मिशन है हमारा संगठ्यच्थ थोने का एक आगे बढ़ने का हम कि अस उदेश Superior को अपने पूर्ण करते चले जाएं और एक उदारबादी विचारधारा के साथ आगे से आगे बढ़ते चले जाएं यहीं है मेरी अपनी सुपकामना है अपने लिए और सभी के लिए थैंक यू सर्थ अगर आज आप आवाज सुन पा रहे हैं तो प्लीज अपना पर्चे दीजिए मुझे लगता है शाहिए हलो जी सर जी प्लीज अपना परिचे दे और अपनी बात रहे हैं हलो जैदी नहुंदा जैभीम सर्थ सर मैं अमित कुमार मुरादावाद से हूँ और मुरादावाद यूपी से बोल रहा हूँ और मैं सर जूनियर हाई स्कूल में सहाय कद्ध्या यहां पर और मैं भी सर पिछले लगवग दो डाई महीनों से लगवग गड़ा हुआ हूँ वीदा पीपल से और लगवग मैं दो डाई महीने से सुनता ही रहता हूं मतलब जो मीटिंग बगेर होती है जितना भी समय मिल पाता है एक घंटा दो घंटा जब भी समय मिलता है मैं सुनता हूं और मतलब इसका कॉंसेप्ट मुझे काफी अच्छा लग रहा है और लोगो और और भी जैसे बहुत सारे संगटाने मैं मैं जाता हूं मैं देखता हूं तो सब चीजों को देखते हूं कि अभी तक काफी बढ़िया लगा बीदा पीपल का कॉंसेप्ट काफी बढ़िया लगा यह प्लेटफॉम मतलब काफी बहतर लगा जेवीं सर्थ इसके लावा कोई और साथी है यह हमारे जो पहले के साथी है किसी साथी को जानते हैं जो अपना परिचे देने से छूट गया हो तो वो साथी उनको भी ट्रूपूस कर सकते हैं उनका भी नाम को अपम है rearrange कि अपरковे थे साथी कांच्ट चूमना के हैं यहत्माडष़े ओके यहवद कुवार जिए महाराष्ट्र में है यहवदमा थोके 7 carp एक तो कंचन जुमान के हैं आप अपना परचे दें प्लीज मैं कांचन जुम्ना के यौत माल से जै भीम सर्थ नमा बुद्धाय जै भीम मैं बहुत से बज़त गर चलाती हूं और मुझे इस ग्रूप में कटके सद्स ने जॉइन्ट किया है एक ग्रूप मुझे बहुत अच्छा लगा है इससे कुछ मुझे सिखने वीलने वाला है आगए और यह काफी बच्चों के लिए भी आगे की लिए अच्छा है है आज इससे मैं प़ेदी बार सुनना मैंने इस सब्सक्राइब का नाम है तो सब्सक्राइब कर देगे तो काफी अच्छा लगे रहेगा और मैं जुड़ने के लिए अगर बताना चाहूं तो इससे भी जादा आज के टाइम में बहुत सारे बहुत सारे तरीके हैं जिन से जुड़ सकते हैं और भी असानी से और उससे आप नहीं जुड़ेते तो हमें क्या नुक्सान हो रहता है आगे किस लिए जुड़ना जरूरी है जुड़ना तो सब चाहते हैं अच्छा लगता है कि बहुजन समाज है हमें माने वर कासी रांजी के धुरूबी यह मिली हुए बात कि बहुजन समाज रहे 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 खटा यानि कि जैसे आप दिखेंगे चीटिया जुड़ में रहती है तो उससे भी लोग बचके चलता है वह बच जाती है इक की दुखकी घुमेगी तो मर जाती है तो यह कॉन साप आज की टाइम पर जिसलिए हमें जुनने के लिए लेखता है एक रीजन थोड़ाता है वह को बैटर रहता है ओके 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 सर्व मैं कोशिश करता हूं आपको बहुत प्रीफ में पहले में रिक्वेस्ट करूँगा उन साथियों से जिनके माइक्स ओपन है वह प आपना फर्स सैकेंड टाइम जुड़े हैं तो आप जुड़े रहें और डिली से हमारे बहुत साथी आज मीटिंग वीटा पीपल की तो सो फीजिकल मीटिंग भी थी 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 थोड़ा मिस हो गया आज मैं फोड़ा टेट हो गया था इसलिए मिस कर गया आप अपना नमबर आला तो परिहार सर परिया सर आप जाए आप जाए जी को बताने दो एक मिट में के लिए कर देंगे बताने दो साके जी के लिए और तैंक यू सर साके जी अपना माइक करो प्रेश्ण किया कि हमारे बहुत सारे पड़े लेके साती यह पूछते हमें क्यों जुड़ना चाहिए जुड़ने से फाइदा क्या है हमारा मिशन क्या है तो एक लाइन की बात है कि सर सामुदाइक और समाजिक सुरक्षा के द्रश्चिकुलों से समान विचारों के और समान विचारधाराओं के लोगों को एक साथ रहना ही चाहिए यही प्रकृति का विधान है और यही प्रकृति का नियाद जो एक जैसे लोग हैं एक जैसे मन के एक जैसे विचार के और एक जैसी विचार धारा के वही संसार में अपने आपको सुरक्षित और सर्वाइब करा सकते हैं बटे रहकर हम एक दूसरे की ना सुरक्षा कर पाएं तो हमारा विजन बहुत किस्टल क्लियर होना चाहिए अगर हम विवस्था को भी आधार मानकर ये स्टडी करते हैं कि हमें जोड़े रहने या संग बनाने में क्या फाइदा है तो आप प्राकरतिक जानवरों से देखिए जो जंगल के नियम हैं जंगल के नियम भी उन जानव की वेक्टिया की भी समदाय की जनसंख्या कानन कर सकते हैं कि जन तक लिसकते हैं तो चनल सबसे बढ़ी जित मारी जंदा रहने चलिए और यह कहा गया है कि जंदा रहने के निमित तुछ यह आप काम करे सकारात में प्राकरन जंदिगी काटने के बहुत सारे दूसरे भी सादन है और दूसरे भी प्रकार हैं आप अगर ने प्रकारों में जाएंगे तो आपको देखेगा कि उनका अंत उनकी प्रनती, बहुत खराब होता है। तो संग बनाने का या आपस में जुड़ने का सबसे पहला फाइदा ये होता है कि हमें मानसिक सहयोग मिलता है, हमें थोड़ा सा emotional touch मिलता है और emotional strength आती है, सबसे पहला फाइदा जो संग बनाने का होता है, वो हमारी emotional strength का होता है, बहुत सारे साथी संग में आते हैं और बहुत जल्दी जल्दी इस बात को कहते हैं कि नहीं हमें आर्थिक रूप से ही इसकी क्रियानवित को करना चाहिए जबकि वास्तों में सबसे पहले अगर हम एक emotional bonding बना लेते हैं तो emotional bonding से बहुत सारे काम अपने आप लगते हैं यह सच है कि इंसान सारे काम खुद करता है दूसरा केवल उसको प्रेड़ा देता है उसको मोटिवेट करता है या उसको यह आशा व्यक्त कराता है या महसूस कराता है कि नहीं मैं पीशे कड़ा हूं आप आगे जैसे बच्पन में हम लोग को कहानी बताई जाती है प्रेड़ा स्रोत के रूप में कि एक पिता जब अपने बच्चे को मैचोर करता है उचाई से गिरते समय अपनी सुरक्षा करना सिखाता है तो बेटे से कहता है कि देखो मैं खड़ा हूं चलो तुम इससे कूदो तो व सबसी भाई से मुटिवेशन से हो कंप्लीट कर लेता है तो सबसे बड़ी चीज जो हमारे सामने आज कीडय सबसे बड़ी चीज है कि हम अपनी जल्संख्या के लिए बहुत चलते हैं हम यह नहीं चाहते कि किसी दूसरेके बच्चे का या किसी दूसरे की जंसंक्या का कोई भी अधिकार रास्त के fundamental rights ये कहते हैं कि मौलिक अधिकार वो विवस्ता है हमारे देश की कि वो किसी भी व्यक्ति को अधिक्तम विकास के सर्वत्तम अपसर प्रदान करती है वो जो कुछ बनना थाता है उसके लिए लेकिन आज राज ये गलत तरीके से उन लोगों के हातों में हैं जो संवेधानिक अधिकारों को चीनते हैं तो अपने संवेधानिक अधिकारों को बचाने के लिए में लाम बदोना पड़ेगा क्योंकि जिस तरह से लोग तंतर में बात की जाती है लोग तंतर में भीड तंतर की संकलकना ही चरितार्फ होती है तो जब जाड़ा से जादा लोग एक संग में जुढ़ जाएंगे तो वह कम परसेंट लोग हमारी आबादी को कभी चैलेंज नहीं कर पाएंगे न समाजी ग्रूप से ना आर्ते ग्रूप से और नहीं राजती ग्रूप से क्योंकि सरकार बनाने के लिए जो जनता होती है वो consumer भी है और वो voter भी है और वो ruler भी तो बहुत मोटे मोटे तार पर अगर मैं यह कहना चाहूँगा कि जो विक्सित लोग है जो corporators हैं जो पूरे देश की economy को rotate करते हैं जो पूरे देश की economy का पैसा रोटेट करते हैं जो हमारी small savings होती है बैंकों को तुरी आती है या किसी दूसरे small savings की scheme में जाती है चाहे वो general insurance हो चाहे life insurance हो सभी का पैसा वो corporate धरानों को दे दिया जाता है वो अपन रख लेती है जब्कि वो हमारे पैसे की productivity होती है और हमें बदले में कुछ अंच 2-4 परसेंट देती है जब्कि वो loan raise करते तो 18 परसेंट 20 परसेंट 35 परसेंट तक लोग देती है तो सोचे हमारे 100 रुपए के against 35 रुपए कमाती है और हमें साल के अंग में 4 रुपए देती ह money rotation का economy rotation का आपके सम्वेधानिक अदिकारों का आपके आर्थिक लाव का आपकी मूलगूत आवश्यक्ताओं का यह सारे का सारा जो concept है वो एक ही रेक्ति के चारों तरफ भूमता है वो है हम लोग we the people तो we the people जब तक इस चीज को नहीं समझेगा कि हमारी चाती पर रखकर ही हमारे पैसे से ही हमारे बच्चों के जीवन को अंदिकार में डाला जा रहा है हमारे अदिकार चीने जा रहा है हमको शारीर की आतना है दी जा रही है हमारे साथ atrocities execute हो रही है untouchability आज भी दूसरे format में exercise हो रही है और हमें हमारे ही देश में अचुतों की तरह माना जाता है हमारे साथ दोयम दर्जे का भ्यार किया जाता है हमारे लिए second class citizenship की संकल्पना हमें दी जाती है हमारे लिए services बाद में रखी जाती है वो preferential services अपने लिए रखते हैं तो इन सब चीजों के against अगर कोई mental revolution हो सकता है वो मानसिक करांती हो सकती है तो सबसे पहले हम emotionally एक दुसर के संग के सिद्धांत की निकट हम लोग पहुच पाएंगे लेकिन यह जरूर है कि जब चलेंगे तो पहुचेंगे और अगर चलेंगे नी तो कभी पहुचेंगे दूसरा इसके बाद कोई सवाल यह उट सकता है कि बिना लीडर के या बिना किसी conceptual organizational principle कि हम कहां तक चलेंगे केबल जुडने जुडने से क्या होगा तो दो तरीके हैं संग बनाने के एक तो तरीका यह है कि पहले हम पहले purpose decide कर ले फिर person decide कर ले फिर process और फिर उसका place decide करे दूसरा तरीका यह है कि जो संगठन का मूल भूत element है वो है मनुष्य हम पहले मनुष्य को ही mentally prepare कर ले संगठन बनेगी वो बहुत अच्छी होगी और इस्ता ही वजस्ता होगी जो साथी कई बार प्रश्न करते हैं मेरे मन में भी confusion यह रहा है कि कभी जो MBA पढ़के आते हैं या जो इस देश के स्थापित शास्त्रों ने जो concept पढ़ाए हैं हमारे बच्चों को या हमें भी पढ़ाया है MBA में पढ़ाया, Master of Public Administration में पढ़ाया, राजमी की विज्यान में पढ़ाया, वो यही पढ़ाते हैं संगटन का आकार प्रकार और संगटन की सनचना वो कहते हैं पिरामिट के आकार का संगटन होता है, उसके शीर्स पर एक बास होता है, उसके नीचे मेडिल मैनेजमेंट होत उसके नीचे bottom class line workers होते हैं या four men होते हैं और four men के इसे worker reliable होते हैं, ये ढाचा पढ़ाया गया लेकिन इसमें ये ढाचा बो ढाचा है, जिसमें coercive force काम करता है, इसमें order उपर से नीचे आते, report नीचे से उपर जाते हैं, तो ये जो समचना है संगटन की वो प्रकार है coercive force का उसपे बल काम करता है, force काम करता है, वो बहुत इस्थाई नहीं होता है, जब तक पैसे का force होता है, तब तक करमचारी काम करता है, आप उनमें मंद का जुडाव देखिए, कि जो commercial organization है, जो संगटन जिन format में आप देखते हैं, जो संगटन जिन format में आप देखते हैं, उसक स्विच कर जाता है, तो वो format compulsorily, emotionally bonded नहीं, वो केवल और केवल रोजगार के निमित नहीं, जब तक आदमी की पेट या उसके रोजगार का मसला रहता है, वो उपरी मन सही भले सही हो, जुडा रहता है, इस concept में भी दो तरह की थियोरिया है, अगर आप मैं ग्रेगर को करता है, कि कभी-कभी आदमी संगठन से रुष्ट होने के बावजूद भी संगठन में इसलिए काम करता रहता है, चुकि उससे उसका रोजगार चलना होता है, उसके उसका परिवार चलना होता है, लेकिन जब व्यक्ती economically liberal हो जाता है, सक्षम हो जाता है, तो संगठन उसम प्रकार के संगठनात्मक्त प्रतिदर्श का ये परिचायक होगी, और मैं भी बहुत ज्यादा कौतवलतापूर तरीके से, बहुत लालाई तरीके से इस तरफ देखता हूँ, कि अगर हमारा ये format सफल होता है, तो no doubt, ये भी world class management का हैस्सा होगा पढ़ने और पढ़ाने को, जी सर, अगर मेरी बात से आप संतुस्टों सर, जिरोने प्रशन रखा था, अगर आप संतुस्टों तो सर, आप बताएं प्लीज, ठीक है जीडी सर, आपने thumbs up की ask का मतलद है, कि चीजें आपने कुछ, हमारी समझी है, मैं कहीं तक सफल हो पाया हूँ, तैंक्यू जीडी सर इसके लावा अगर कोई और साथियों मुझे किसी का भी hand raise नहीं दिख रहा है, और voluntarily कोई साथी अगर छूट गए हूँ आज की meeting में, या कुछ कहना चाहते हूँ, तो मैं आमंत्रित करता हूँ, कि वो अपनी बात को रख सकते हैं, एक एक दो दो मिनिट में ताकि सभी साथ अगर के जी एक रेड मित्रू नाम से है कोई नए साथी ऐसा है, रेड मित्रू, रेड मित्रू सर, जैसा परियार सर कह रहे हैं, मैं साधर साधुवासरीद आपको भी आवाज देता हूँ, कि आप भी अपना परिशे और एक दो मिनट संग के बारे में अपनी बात रखें, रेड मित्रू साथ, जो साथी रेड मित्रू के नाम से जुड़े हैं, मेरा उनसे आगर है कि वो एक बार सदन में अपना परिशे और अपनी बात रखें। मैं बाकी सभी शेज जो सदन में साथी हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा, कि जो भी साथी अब अगर कुछ कहना चाहते हूँ, मैं पहली बार सदन की कारवाई को प्रोसीड कर रहा हूँ, अगर कुछ गलती हो जा तो मैं पूर उच्वा प्रार्थी हूँ, मेरा पहला दिन है, तो मैं चाहता हूँ कि जो भी साथी सदन में हैं, अगर उनकी कोई प्रेशन, अगर कोई बात हो, तो वो खुल के सदन के पटल पर रखें, ताकि अम लोग चर्चा के दौरान उसमें सब्सक्राइब करें, तो हमारे बीच में कंक्लूड करने के लिए, करंवीर सर, आप थोड़ा सा मेरा सहोग करें, कंक्लूड कराने के लिए, कोई भी आदमी कंक्लूड करें, आज के सेमिनार को, तो इन्वाइट करें, ओके सर, मैं वॉलेंटरिली रिक्वेस्ट करूँगा, कि जो भी साथी, आज की मीटिंग को कंक्लूड करने की जिम्मेदारी लेते हैं, वो प्लीज, आगे आएं, और आज हमारे बीच में होगा, कि हमारे सबसे जल्दी, च्यार मिनों में सबसे पहले मिटिंग कटम हो रही हो गि, जी, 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 गयारा से पहले तो आपने आपने आप यह आगे आपने आप यह तो आज अभी जो इन किया है आज सारा दिन जो मीटिंग रही विर्ट्वल मीटिंग जो थी उसमें था मैं तो आज बहुत यह रही मीटिंग वहां पर बहुत काफी स्पोक्स ने भाग लिया उसमें और बहुत ही सकारात्मक रही और अभी मैं साकी जी को सुन रहा था साकी जी ने जो एक्स्पनेशन किया है कंसेप्ट का वह बहुत ही सुन्दर सब्दों में किया है उना जी पूरे इतिहासिक परिपेक्ष में और वग्यानिक त इसे भी खुशी होती है कम से कम उनमें जिग्यासा है जानना चाहते हैं जो प्रसंद करता है वह समझने की छमता भी रखता है तो नोजवानों में आज देख रहे हैं कि कुछ नया जानने की इच्छा है पुराने से सब वो उप उप चुके हैं उसमें उन्हें अपनी कोई सुरक्षा नजर नहीं आ रही है और वीद्वीड पOOD का जो कॉंसेब्ट है जूढ़ने का एक होने साथ रहने का जो एक वह ग्यानिक ऐक प्राकरतिक कॉंसेप्ट है उसमें हमारी सुरक्षण है और उस कॉंसेप्ट को नौजवानों के मन में प्रसंद आया और इतनी उत्स नुक्ता से वो सुन रहे हैं समझ रहे हैं तो जान के बहुत खुशी हो रही है और विदी प्यूपल इस जुम्मेदारी को निभा रहा है यह भारत की प्राचीन परंपरा है जिसको विश्व ने देखा है समझा है और जिस सिद्धानत के ऊपर आज भारत जो संस्कृति प्राचीन अपने संस्कृति को विश्व को प्राचीन अपने संस्कृति को विश्व ने इसमें अपना विकास, रक्षा, व्यवस्था को पाया है लेकिन भारत ने उस प्राचीन अपनी संस्कृति को विश्व को तो दिया है लेकिन भारत से वो अभी लुप्त है तो आज जरूर्ट है हमने बहुत बाबा साथ ने कहा कि संग्ठित रहना है लेकिन हम संग्ठन बना बना के अपनी शक्ति को हमने इतना बांट दिया है लाखों टुकडों में उसको एसास करना है कि उससे निकलना है और वी दी पीपल के कंसेप्ट को अपना के अपनी एकता को दिखाना है और उस एकता में अपनी सुरक्षा ढूननी है और उसका ताजाउधारन हमारे सामने जो दो अप्रेल उनीस सो अठारा का दिन है जिस दिन हमारे अधिकारों को पार्लियमेंट ने सीना छीना उन्हें कोई डर नहीं था क्योंकि हम चार लाख टुकडों में बटे हुए लेकिन हमारे कुछ मित्रों ने विचार किया और वी दी पीपल तो नहीं था लेकिन उसका विचार था उसके जैसे ही हम सडकों में आए दूसरे तिन पार्लियमेंट को ठीक करना पड़ा इतनी बड़ी शक्ती है इकठा होने में एक होने में इसलिए आज हम सब को इकठा होना चाहिए और अपने को बचाने सुरक्षा है इसी में और आप सब नोजवान लगातार सा साथियों को बहुत साथ वाद देता हूं और आप इस कॉंसेप्ट में पूरी टाकत से लगें और इस देश को बचाएं ताकि यह जो समान इस देश को मिला था वो दुबारा से मिले हमारे नोजवान बच्चों को दुबारा से अपनी सुरक्षा मिले उनकी सिक्षा की व्य साथ वाद देता हूं और इसको आप पूरी मेहनत से आगे खूब जारी रखे रोज इसमें जोईन करें और औरों को मित्रों को बताएं अपने रिस्तेदारों को बताएं सब संस्थाओं को इसमें जुड़ना चाहिए और बाबा साथ के सपने को पूरा करके भारत को अतुल जी और तुल जी को डाट लगा रहे थे आज कितने नंबर तेरे अतुल जी तो हीरा है इतना यह तो पता ही नहीं है कि अधिकार लगा सकते हैं कोई बात मी अधिकार है मैंने उसी दिन फिर इन से बात की जिस दिन डाट लगाई और मुझे पता लगा अतुल जी तो इतने विद्वान है इतनी जिग्यासा है वो तो कुछ करना चाहते हैं समाज के लिए तो मुझे तो बहुत ही अच्छे लगे अतुल जी से तो मैं फिर कई बार बात की खुद भ सब्सक्राइब करते हैं रिकोर्डिंग मन कर लो आज आज जो है नहीं आज तहला दिन है जो इतना जंदी कर आप नो कर दिया है एक मिनिटे की स्वर्जी है वो कई बार जूटते अपना इंट्रोडेक्शन दे दे प्लीज इव जूआ रहा हो गया तो मर्जी बोले वो और जो भी होस्त है को आपना रिकोर्डिंग बंद कर दे में लाई भी प्र लाई भी अचल्दील ना ओ लाई भी मॉन बंद कर दो अदो इस वर्जी ज़़ा थोड़ा साद करना हमें कि और आए तो काफि जी अन्नात्ति रहते वाँ परियार सर जी जी यहां जी साक्षिए रेड मेट्रू सर का माइक कनेक्ट हो गया तो एक बार फिर से उनसे पर्चे लेगे उनको बुलाओ बुलाओ जो नहीं लग रहे हैं मुझे वह भी नहीं लेड मेट्रू सर अगर आपक करियार माइक को अभी परियुट कर लिए सर इस्वार जी वो लैंगे उनके ले लो इसजी अब बोले इसवीजिया जैभीम जैशोईधान जैभीम सर जैभीम सर रिटार हुआ हूँ आओ अवे इंप्रेक्टर से कर्णाल में में दिए याई सहां वमें चोर माहिने से इस को जुड़ा हूँ तैंट करता हूँ बेटिंग चार माहिने जे कंटीनूर डेलिंग में ट्रेंट कर राऊं और जो बहुत कुछ चीखने को मिल रहा है और अपने दिकारों के बारे में जीची कर गयान अमको नहीं था वो विशीक रहे हैं और कई एक लोग जोडने के प्रया आपका नंबर डालना है इस वर जी अपना इसमें चैट बॉक्स में तुम नंबर डाल दिया में जानता हूं पर श्रवाण करमडि जीघि छाथ अमिरा लिंक पर सुआ है ऐंक्यू जी आंक्यू जी करम तो हमारे करांतिकारी साथी है है इस वर जीू करंतिकारी हैं आप्छ याप करें पćкив कह स्वाद्टेन में मीटिंग में हां बिलकुल बिलकुल इस्वार जी मूर स्थेवाण जी लड當 Espald में फिर रिकुल विलकुल विलकुल घर रही है लडेंगे पिल्कुल लडेंगे सब्सक्राइब करें को बोलने दो बोलने दो अच्छा काम करें अच्छा काम करें मैं भी सीख रहा हूं भी आप बोलो तो इनके साथ बात करो अथो आवरी निया भ gitu हुए ना सब्सक्राइब करलेव कालि में थोड़ा सुन रहा हूं सभी सुनें अजिए और हुए इस्व हिए अदुशा के सफैरा कि जी ने इस आसे जह कि शांबिर जी जीडिवा साहिए ये साकी जी तो हमारे मित्र हैं, एक उनके भतिजे हैं. हम तो इनके घर गए हुए हैं. जबी तो डाट लगी. आँ, तो घर के हमारे भाई हैं छोटे. जी, जी, जी. इनके चाचा जी तो इतना काम कर हैं बहुत बड़ा मास्पूल बनाय हुआ है लाइबरेरी बनाय हुए हमारी किताबें मंगवाते रहते हैं लाइबरेरी में रख्य हुए है वो तो बहुत संगर्सील है और अभी वहां पर जो भावा सा भगवान बुद्ध की मूर्ती तोड़ी गई थी वहां पर तो इनके दो picked ho UP please आप थोड़ा देखो हुआ है यह है तो बड़े परिवार से वहां तो साक्षा के चेत्र में भी और समाज को वहां दिसा देने के लिए जर्म पढ़ाने के लिए भी बहुत दिनों से कंए्ट्र एफ Lightning Definitelylez Fun मैं तो एक बार वहां गया था मेडिटेशन का कैम्प लिया था वो कैम्पी वहां पर सिखा कि ध्यान सिखाने गया था तो शाकी जी बहुत प्रिसंता हुई आप इस आपका तो परिवार पहले से ये काम कर रहा है और आप उसको और भी अच्छी तरह से कर रहे हैं मैं बहुत साथवाद आपको देता हूं आप कुछ भी के सकते हैं डाट सकते हैं यह परंपरा होनी चाहिए यह मुल्य होने चाहिए हमारे यह और ग्रेट वहाल एप्रिशेशन पोर यू थैंक यू थैंक यू बहुत थैंक यह यह आपकी डाट का ही नतीजा है ने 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 हमारी बात होई तीसा के जिया तिंता मत करो हम ऐसे थोड़ी चाने देंगे बाइगों मिलके करेंगे ऐसा है विजय बहुत लोगों पता है कैसे क्या हुआ है लेकिन लोग बोल ने बोल दूना दे उसमें जो जनपुर से चला अपने काओं के लिए माइक बंद कर लीजे अपना लाल सिंग ज़र आप फिर से घूम जाएए एक बार फिर से घूम जाएए हम लोग संकिसा में एक मीटिंग कराने वाले हैं पीदा पीपिल के साथ इस कॉंसेट को इस तरह चलाना चाहते हैं कि जो हमारे साथ सब्सक्राइब कर रहे हैं लेकिन उस मात्रा में नहीं है कि आगर आप की करमवीर सर की जोहरी सर की और सुदीर सर की एक जन्रेशन के बाद लगवग लगवग वीस तीस सालों का एक गैप है बच्चों के बीच बीच करेंगे वहां आएंगे बाई जी जी प्रोग्राम करने का पूरा हम लोगों का मन है और उस प्रोग्राम को करने के लिए हमने कई बार सुदीर भाई साब से भी क्या रख्था है बाकि उस प्रोग्राम को हम लोग इस तरह से करेंगे कि वह एक टीचिंग प्रोग्राम होग है जी जी बाबा साहिब की तस्वीर भी लगवाई हुई है बीच में और सुन्दर सुन्पर कलाकारों ने बनाई हुए मूर्तियां वो सर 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 वो भी देख किया थे तर वाकि हम लोगा प्रयास यह है कि मास स्केल पर लोगों के साथ क्मुनिकेशन इस्टब्लिश्ट किया जाए बाकि और साथियों से अग्रे करूंगा कि जीरो आवर स्टार्ट हो गया है तो वह अपने प्रिलांसिंट में अच्छा बदाना चाहरा है उसके पर बात करने बैट रहा हुगा जैसे कि कोई नेता घडिया किसे इनके बोलते हैं कि संविधान की समिच्छा होनी चाहिए उनका नाम नहीं लिया जा सकता है तो मैं इस संदर्ब में कहना चाहता हूं कि जो पूना पैक्ट पर क्या लिखित समिच्छा कोई एनालिसिस कोई रिपोर्ट कुछ मौजूद है आज तक पर जो रिटेन यर्वदा सम्मिलन में गांधी और अमवेटकर सहाब के बीच में जो कमने लावाड हुआ कोई समिच्छा की गई हो और बुरी तरह ये फेल हुआ है इस पर हमें हमारा फिर से होना चाहिए कुछ उसको तोड़ देना चाहिए हमें पूरा प्रेक को तोड़ देना चाहिए जी जी बिलकूल फिर से जो बाबा साहिब ने डिमांड रखी उसको हमें फिर से वापस लेना है जी वो तो वी दी फीपल में जब सा आप इकठे होंगे तब ही तोड़ पाएंगे ने ने वो तो ठीक है सर लेकिन मैं अभी से ये ब सब्सक्राइब की मांग लगए इस अब होता रहा है तो आभी भी उसको लिया जा सकता है उसकी बात रखी जा सकती है नई सर रॉबस्ता में सब्सक्सषाइडत हो रहा ता लेकिन अभ स्वेस्था निरंत हो आई इस विवस्ताने से चजीज्स आन्य आइए सब्सक्राइब करने में नहीं होगा इसको तो करेक्शन नहीं जाना पूटेगा रीडिस्ट्रिबूशन की बात मैं नहीं कर रहा हूं मैं तो सिर्फ जो पॉलिटिकल उसमें वो है तत्थ हैं जो यह डिया जा रहा था मैं केवल उसी संदर में कुछ कहना चाहता हूं सर प्लीज कहिए जो मेरा मतलब है हाँ बोले बोले जी सर नहीं मेरा कहने का मतलब है कि जो बाबा साहब की मौलिक मौलिक मांग यह मांग नहीं थी जो आज हमें दिखती है यह पूना पैक्ट तो मजबूरी का समझता था ता बाबा साथ के समर्थन में न तो उनकी उनकी कौ्म तयार थी ना समाज तयार था इस बात पर उनने कई बार अपने आपको साइप आया और कई बार अपनी देवसी चाहिल सब्सक्राइब कर दिया ना इस बात की ठीक है लेकिन जब सब्सक्राइब कोई भी बात सम्झोते में या तो सत्रासु तीटर से पहले की सब्सक्राइब की कुछ ना कुछ चीजे हैं भारत सरकार की शंकलपना आपको अठारा सो तेटिस के चार्टर एक्ट से आई है जब पहली बार भारत सरकार वह भारत सरकार का गया जी जो भी प्रोविंसेज आल दा टेरिटरीज विच्वर गूइं चुबी पोजिस्ट बाइ पहली बार भारत सरकार नामी आया थारा सो तेटिस में ठीक है मेरा यह चैना था कि क्या वो पॉस्बिल नहीं है इसका मतलब यह हुआ जो मौलिक मांग ँप अब अगर speaking का अगयं भुस्ताकी कर रहा हूं यह मांग नहीं थी सर यह बिला था और कम्पुनेल अवाधर में यह आट थी नहीं पहले कमने लवाड की शुरुआत कहां से होती ना वो भी तो देखना पड़ेगा कि कमने लवाड तो कंप्रोमाइस था लवाड तो एक्शुल डिमांड नहीं थी ना पंडामेंडल दिमांड तो सेप्ट इरफ्टरेट पूर्ट इसमें इसाहियों को एड़ा जो रैमजे मैंड़नेल्ड साफ ने फॉर्मेट किया था बाबा साथ की रिक्वेस्ट पे वह उसकी घोशना होई थी बैकादा यह दिया गया तो अगर मैं दस सेकेंड की समिच्छा को हूं तो आज तक जो सतर साल हो गए हम कहां तक पहुंचे हैं हम तो अभी दौड में ब पर हमें फोकस करना है इक्वालेटी जो बात कर रहे हम शोशल और आर्थिक बराबरी की उस पर जो देना भी उस पर हमें करो जो समिधान की बात है फिलाल और वह उसी का ही पार्ट है वह ही पार्ट है सारा लेकिन वो दोनों जो है वो हमें मिल ले रहे है अधिकार शोशल और आर्थिक बराबरी की जो बात है मिला था वो भी छिनने को जा रहा है इसलिए वीड़ी पीपल की जरूटा ज्यादा है पहले से भी बिलकुल बिलकुल तो छिनना जा रहा है काफी कुछ को यह जमीन में बच्चों बच्चों तक पहलाना पड़ेगा मुझे समझ में आरी बात तो आप आप हम सबने मिलके पहलाना है यह काम तो करना है जरूर यह अभी सर हमने यह काना कि एक नए वाले प्रोग्राम में हम लोग सत्रा से 25 साल के बच्चों को इसलिए इसलिए जी वो करते हैं तो वो तो एक तरह से पूरी तरह से मनवाधी यह स्था के लोग है बुराने समय से करते चले आ रहे हैं जी सार उन्होंने हमको फोन की हमारे कारेले को हमसे का कि आपके डियाइपी का टाइम चाहिए तो हमने का ठीक है लेकिन साथ में जब मैंने उ सकता है बाई राम और बुद्धिक साथ कैसे चल सकते हैं हमने का या होता होगा अब नहीं चलेगा बहुत पहले हो गया कि जब डिप्टी सियम साथ को संकिसा में बुलाया था है हली कॉप्टर से पिछली साल की तो बात है आप तो शायद भी लगता है वहीं से और वह वह को जो जहां पर लड़ाई है लड़ी वहीं जाए उसे लेट नहीं करना है सर्थ परियार से एक और मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे जो भी साथी सदन में जुड़ते हैं उनकी एक नैतिक जिन्मदारी होनी चाहिए कि जहां भी जो चीजे हमारे मनसुबों से मेल नहीं खाती हैं वहां हमें अपनी आवाज जरूर मुखर करनी चाहिए क्योंकि हम लेंड़ो करते हैं यहीं हमारी कमजोरी होती है जी जी एक साथ के जी यह ब्रिजनंदन प्रसाद है वेस्ट बंगाल से उनकी इंट्रोड़क्शन हुई है क्या ब्रजनंदन प्रसाद सर्वेस्ट कारे में भी कहें जैभीम ना वो बैसर जैभीम सर जैभीम मैं प्रसाद बैंदेरों से हूं मैं भुद्पुर्व कमचारी हूं रिलेकार और मैं आधी पहले बार इसमें जुड़ा हूं चर आप अपना पर चैट बाप्स में ठोड़ दियेगा प्रडिक्शन के बाद आपक तो अधालक मैं देखा इस तो तो मैं देखा किया बात है देखूं जला रहे हैं तर में बेजा सत्यवान में चलकट्ता में ही मैं चाहता हूं तर मैं इसमें जुड़ा रहा हूं और मुझे लिक्टा रहे भी कि मिलता रहेगा जुड़े रहें जी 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 गुरूब में डाल दो इनका नाम डाल दो नंबर ले ले लेना से आप सत्यावान जी या आई एडमन एडमन है गुरूब में डाल देंगे से देवां जी जो साथी आज की फिजिकल मीटिंग में दिली में गौतम सर क्या थे तो चुक्कि अभी करमभी सर ने कहा है तो वह अपना अनुबर आज का थोड़ा थोड़ा शेयर करेंगे तो जो लोग नहीं उपस्तित थे उनको भी कुछ बातें समझ में आ जाएंगी एक चीज तो मैं ब से परांठे लेके आयए थे वहां के रोड़ लिखा हुआ था परांठा बैंक वेज़े बहुत अच्छा बहुत अच्छा बहुत अच्छा जादी यह जो डोटी यह वह सूप जाती है परांटे का जो कंसेप्ट है वो यह है जो परांटे लेकर जाते हैं तो उसके साथ हम अचार लेकर के जाते हैं सब्जी के उसमें जूरत नहीं पड़ती और जो परांटे वो जल्दी से हमारे खराब बिनी होते रोटी क्या है रोटी सूख भी जाते हैं और उनको खाने के लिए हमें सब्जी की जूरत पड़ती है अब सब्जी जब हम सभी लोग लेकर के सब्सक्राइब नहीं लेगा तो परांथे हमारे जल्दे से खराब भी नहीं होते और अचार के साथ लोग उन्हें आसानी से खा सकते हैं पराठा समता मुलक पराठा सब्सक्राइब जो एक मिनट यूगेंदर जी सब्सक्राइब सुन ले सुधिरा जी ने वीडियो डाली वे प्रांथे के पर अवकन डाली दिए बिल्कुल यही बात जो बता रहे हैं चलो सुनकर भी बताया होगा या जो भी है तो सुन सारी चीज़े हैं उसमें भी क्यों परांथा यूज कर रहे हैं जो एक्स्ट्रा ले रहे हैं और शिर जी ने आज सारा दिन वहां भी बहुत जी आरे आज विशेक प्राद जी क्या कह रहे हैं तुने मैं यह कह रहा हूं कि परांथे हम लाए परांथे के पीछे लाने की जो इस्ट्राटेजी थी जो रीजन था वो बहुत अच्छी जीज़ है लेकिन आज जो सबसे बहतरी जो वहां पर चीज हुई है वहां पर भावना की जो महां पर काम हुआ है वहां भावना का जब सबके परांथे एक साथ मिल के रखे गए और जितनी हमारी मैलाई थी संगती में सबने अपने हाथ से रख रखके सबको परांथा और अचार दिया और सबने बैट के साथ में हस्त खिल खिलाते हुए वो खाना खाया, वो जो भावना बनी, वो भावना अमूले है, उस भावना का कोई तोड नहीं है, जो जबड़जस्ट पॉइंट था पूरी मीटिंग का, वो पराठा और अचार ही था, क्योंकि उस पराठा और अचार को साथ में खाने से जो भावना वह थी, उन्होंने सबने खिलाया, बबली हिराजी ने एंड तक अपने हाथ से सबको खाना खिलाया, वहाँ पे, और लोगों में इतनी प्यार की भावना आई है, तो यही जो भावना है ना, यही हमको जोड़ देंगी, यही जो भावना है, यह हमको सबको एक अच्छा कर दे सबको यह बोला जा रहा था, कि बहुत सवाल आ रहे थे लोगों के, कि यह पराठे का क्या कॉनसेप्ट है, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, यह से अच्छा नहीं लगता, वो नहीं लगता, वहाँ तो जो है, क्योंकि हम सारे के सारे वीदा पीपल है, हम यह बात नहीं डिसकस करते हैं, कि किसका कौन बैक ग्राउंड था, तो जितने भी अलग अलग बैक ग्राउंड के लोग थे, सब के हाथ में एक अखबार था, अखबार के ओपर दो पराठे तो पराठे ही ओपर था, आचार, और सब ने बड़े प्यार ले गए, कुछ लोग ने और लोगों खिला दिया, और सबसे अच्छी जो बात रही, कि आज हम सारे लोगों ने 30-40,000 रुके बचा लिए, हाँ, तो यह बड़ी बात है, हमने, क्योंकि हमने अपना पैसा भी बचाना है, हमने अपना पैसा खराब नहीं करना है, कहीं कहीं, खा रहा है, तो इसलिए जो यह जो कॉंसेप्ट है ना, यह एकदम नया है, और यह मन को छूने वाली चीज है, कि सारे बैठे है, एक तो भाई, जी सर, एक सर, एक क्वाईटे भी लिए लिए, इस सबसे बड़ी चीज है, कि हाईजीनिक बहुत है, दिल्ली के खाने का हाईजीनिक है, सेफ है, और हर तरह से वो अच्छा है, लेकिन सर, बचे हुए पराठे, बचे हुए पराठे जो है, बाहर कुछ बच्चे थे, उनको मनिशा निगम जी ले गई, और उनको उन्होंने शायर महां भी बाट दी है, बहुत ज्यादा पराठे में बच्चे थे, इसके पिछे, बहुत बड़ा राज ओर था, बबली हिराज, और अभी मीटिंग में भी आई हुई है, उनको इंट्राइशन करवा भिया, बबली हिरा ने अपना पूरा पास साथ मिंट बता दिया था, पूरा डिटेल, आपका मोबाइल, आपका नेट खराब रहता, बच् लेकिन आज जो भी कुछ हो आज मज़ा है, प्रतरलाल सिंग जी को डव साब को, बड़ी बात क्या हुई परोंठे वाली ध्यान से सुनो, परोंठे या खाना ले जाने का मतलिये था, कि वहां यह जैसा कि हमारे कुछ साथी बता रहे थे, कुछ कोमेंट्स भी कर राखे, हम करें दगले हैं, उसमने कालीर यह लिख रहा है, कि हम आप बन रहे हैं, भाहियां हम आपके मठे इसलिए हम एपनी रोटी ले के गए थे, छाना ले के गए थे इसलिए अमारे लोग जो जा के वहां वह वह भी अपने पनोथे बना के लिए मंत्री नहीं आया कि एज वह श वही बताया कि भावा साम ने बताया है जो जमीन सरकारी है जमीन हमारी है तो इसलिए आज जितनी संस्थाइं खड़ी और ज्यान से सुन ले कुछ लोगों आज तक हमारा जो ना गौर्मेंट और मंत्रियों से बहुत दूर करते रहे और उसका बहुत बड़ा नुक्सान कोई भी अगर ठीक डंका भावन है तो गौर्मेंट की मदद से बनता है उसको अम यह मतमानों कि वह किसी पार्टी का है वह आपकी पैसे का है मैंने वहां में नागपूर में गाया तो मैंने उनको कहा तो वह एकदम तूटके पड़े जब उनको समझाया कि वही आपकी जो कि अमा तो अदूसे थे नहोंता है ? क्ली ने फ्टरी क्नों डावं फची टह् się का है चोना नाख कके धाना फश्रानुंक का हावड़ मैं गोर्मेंट पीजा वह आपका पैसा है तो गोर्मेंट में जितनी भी सवीधा ली जाए होतनी लेनि चाहिए और जहां तेंस बात हम जाएंगे इसके ầावा एक बात और ये भी है जब हमें पैसे बचाने ही है तो हमें तो कोई भी जगा दे दो हमें तो योगिंदर जी दे दे 26 आदमी इसे गया डोने के बैठाखे जाएंगे अब अपनी усup अमेल ने बैठके बैठते हैं के मेरे में उनको प्ता ही है क्या मामला है जय है तो यह रहे आप एक Σाज करेंग। यह कर रहे हो वो कर रहे हो तो भहिया उनसे का कि ठीक है आप दिला दो जो जगा आप दिला सकते हो अगर आप मानते हो किसी ऐसी पार्टी से हो जो दावा करती है कि वहां दिला दो अगर आप मानते हो कोई ऐसी पार्टी से हो जो नेशनल लेवल पर काम करती है वहां दिला द तो आप कहीं पर जगा दिला दो ना हमको हम पैसा नहीं करणा करना चाहते हैं, अगर आप नहीं दिला सकते हो, तो आओ हमारे आदमी के घर, आओ वो आपकी समंद समाज का ए, आओ वो आपकी बात करता है, आपकी घर आओ, लेकिन नहीं, क्योंकि लोगों के जो ऑजेंड़ा हैं वो हमेशा पॉलिटिकल हैं वो उससे आगे सोच नहीं रहें लोगों के जो अजंडा है वो ulterior हैं जो motives हैं वो ulterior हैं क्योंकि मन में बात कुछ और होती है मुँपे बात कुछ और होती है इसलिए लोग इस चीज को समझते नहीं है कि भाईया जो आदमी काम कर रहा है उस आदमी को वो आदमी हमसे जुड़ेगा हम उससे जुड़ेंगे मान लीजिए अगर यह जहां आज हमने बैटके रोटी खाई है वो जगा ना होती या हमें कोई जगा ऐसी ना मिलती जहां पर हम कुरसी मेज पंखा चाय कॉफी सब हमें अवेलेबल कराने पड़ते तो इतना पैसा तो वैसे खर्चा हो जाता अगर उपर से उसकी हमें ने चैना हमाने तो फी जाती है गरुद शलों very big खाना सब एक जैसा breeds में गरे को भाष्म हो जहां सब खाना सब रहेगा वह परांठा आचांब हम अपने घर में भी खाते हैं तो इसलिए वो सबसे आसान ससब संसे आसाना करण Сам硬 यह reflecting Б candee नहीं होता है लेकिन दूम से बहुत कुछ होने वाड़ा है इनके साथ 40 साल से समाज का काम करते हैं यह 40 साल से जानता हूं तो अच्छे नहीं है करम भी सार अगया इजाज़ा तो एक बात कहूं मैं काली सा बोली बोली किया सारे जानते बात गोत्म जी की के वल गोत्म जी की है वहाँ पार्टी की कोई बात नहीं है की हम दोनों ने मिलकी है और बहुत धरम की इनकी पहले से रही है तर हैंरी जी की सुनने पहले थोड़ी बात हैंरी जी बोल रही है मुझे लगता है यह कोई ज्यादा बड़ा इस्यू नहीं जिसके पर हम ज्यादा ध्यान दे रहे हैं कौन क्या कह रहा है तो अगर हम इस कंटेक्स्ट में जाएंगे यह हमारी अटेंशन डाइवर्ट करने की टैक्टिक्स है हमें डाइवर्ट कहिया जा रहा है तो यह हमें समझाना ठबहिएगा. अगर कोई सज्जन ये बात कर रहे हैं, वो आपके हैं, जान्वों किसी और अनदर पार्टी ये हैं, तो अगर हम इस बेशन में अगर हम बात सोचेंगे, तो हर कोई किसी ने किसी पार्टी से टै जाया, कोई कांग्ररस को बोट डाल रहा, सब्सक्राइब कर दिया है सत्यानास कर दिया कुछ नहीं किया समाज के सारे लोग बुरे नहीं होते हैं कि देखे समाज में अच्छे लोग भी पूरी होने देते हैं वह कहना क्या चारा उसकी सुन तो ले प्लीज मेरा कहने का मतलब हमारे पास जो लिम्टर्ड रिसोर्सेस है वो हमारा टाइम है हमारा पैसा है ठीक है तो यह फाल तो भी बातों में हम अपना टाइम और पैसा ना बरबात करें जो मुद्दे की बात है हम उसी के उपर डिसकुशन करें वो ज़्यादा बैट रहा है सर्थ तो मैं जानना चाहूंगा सरा आज जो मीटिंग हुई थे उसके अंदर में किन क अजन्दा पर बात होई थी है जैसी मीटिंग हमारी ऑनलाइन चलती है ना जी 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 हमारी वर्चूल चलती है बिलकुल वैसी एक्चूल चली है आज मीटिग शुरू हुई है लोगों का इंट्रोड़क्शन हुआ है वहाँ जो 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 लोग आये थे उनका सब का सब ने साथ में जो है खाना खाया उसके बाद फिर कॉंसेट पर बात हुई बताया गया उसके बाद फिर लोगों ने अपने व्यूज रखे जैसा कि हमारे यहां वर्चुल मीटिंग में होता है उसके बाद फिर भंते जी ने मंगल मैतरी कराई और जो है मीटिंग खतम हुई है बिलकुल ऐसी चलिए जैसी चलती है लास में बीदा पीपल का लोगों भी देखे आये मंतरी जी को मुने बोला कि आपकी जो बिजरत बन रहा है उनका इसमें लगाए वह भी हुआ और महां लोग आये थे एक तो एक तो आपको मज़दार इससा में बत तो वो आगे बोले कि भईया मैं तो पहली बारा हूँ मुझे नयम सिंग जी तने दिनों से कह रहे थे कि आप जुड़ जाajो मैं तो पहली बार आया हूँ और जिससा आपने सबने साफ Ohh zip, फॉल्ह गाल को डिलए लोगा फैस्टी बीशाम उप और इस मुहीम में मैं हफते भर में 10 लोग जोड़ूंगा तो लोगों को यह चीज समझ आ रही है और यह जो भावना है लोग इस चीज़ को समझ पा रहे हैं तो आज बहुत सारी इसकी चीज़े हुई मीटिंग में बहुत सारी जुड़ने जुड़ने पर हुई अलग से कि वो कैसे जुड़ेंगे और कैसे जुड़ेंगे इसके लावा और कोई बात नहीं हुई जी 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 बहुत अच्छा हुआ जी जी मैं यह बताना चाहती हूं सबको कि वहां पर एक नई सब्वारा बताना दोबारा सुनु दोबारा जब लोगों ने हर बात पर तालिय बजाई तो भिक्कु संग ने बताया कि अगर आपको किसी की कोई बात अच्छी लगती है तो आप इसको सादू सादू करिए तो तालिया बजदी बंदों के फिर सबकी बात जो सकारात्मक बात थी और जो अच्छे लोग बढ़िया काम होता है तो एकाद को अच्छी लगी तो इसलिए अब जातू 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 किसको करना जातू जातू किसका नाम आ गया है और नाम जानके जातू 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 यह अच्छी बात है यह लेजिया आगे हर्द्याल जी यह लोग नहीं थे उनको मैं बता दूँ आज हर्द्याल जी का हैपी वर्डे टू यू भी है इतना सारा थाना है इतने सारे परांटे अर्द्याल जी को भी आपको भी जनमतिन की सुब कामनाई जी थानकी थे आज अज सब्सक्राइब आज बड़ी पात है के दशेरा के बाद जो पहला संडे आएगा उसमें सब लोग अपनी फैमिली के साथ बुद्धा गाडन में मिलेंगे खाना बना के लाएंगे और वहां जो है कि आप अपने साथियों को जादा जोड़े राजवीर जी बोलना बोलो हैंड्रेज की जोड़त नहीं है मैं मैंने आज अपने जिया जी को भी लेकाया था वो बेसेनल में अपने चैनल दूसरा बेटा एक बेटी उनकी गौर्वर्मेंट स्कूल में टीचर है वह अपने समाज वालों पर गाना भी सुनाया था और मैं अब अब लोगाने तो तुली राम जी से ज्यादा गाने सुनधिया वह आए नियाज मीटिंग में लेकर एक बात यह जी सब्सक्राइब लिखा और राइटर भी है राइटर लिखा और उसी टाइम पर उसको गाया हलो जी जनमत दिमकी हादिक मंगल कामना आपको थैंकि सेर थैंकि सोब्सक्राइब मैं में तो लगता है हम मेरी उजुवल की मेरी वाइफ सानु की हमारी गरवापसी हो दिए अपने लोगों में हम सब यह की होनी चाहिए हमारे आदमी दरुदर बिखरे हुए सबी को जोड़ो सबी को जोड़ा सब्सक्राइब गरवापसी तो सारे करना चाहते घर ही नहीं मिल गाथ था जब अब गर वानना शुरू आए फ़ियर अदि यह उन्यक्ता से पांड़ों आई वे थे कुछ वहां से आए वे थे सब हमने कॉल करके न मैं लेकर आए थे हम और उनको बहुत सब को बहुत अच्छा लग रहा है यह प्रोगाम कि आर्के पारके सर श्राफने गाना सुना होगा बैसे किराय के घर की आशाख्यों करते हैं जिसके बारे में भारती साहितिकार लिखते हैं कि जिंदेगी एक किराय का खेर एक ना एक दिन बदलना पड़ेगा मौत जब तुमको आवाज देगी घर से बाहर निकलना पड़ेगा तो पर्मानेट गर तो पर्मानेट गर तो मोक्ष है महापर निर्वान तो महापर निर्वान की तरह बढ़ें सर जहां आप बात करना पर्मानेट गर वहाँ पर बिरोध भी निया महाँ तो कुछ है निए सर वहाँ तो कुछ है निया सांति के कुछ नहीं कि स्थिर्टा है स्थिर्टा तो आपने अगर यह बात छेड़ी दिये तो सर मैं आपसे थोड़ा मैथिमेटिकल पूश्चन ही पूछने चाहूंगा सर प्लीज अच्छा है अच्छा है एक बड़ा मेरे में किरियस्टी है आपके इस वेक्तित्तों को लेकर मैं बड़ा प्रमावित रहता हूं आप इतने शालीन तरीके से प्रश्चन को रखते हैं कि तीर भी निसाने पर लगता है और काम भी वह जाता है लेकिन आपकी शालीनता बनी रहती है जी सर अगर हमने जीरो को डिफाइन करना है और जीरो और इंफिनिटी की डेफिनेशन समझना चाहूंगा जीरो किसे कहेंगे इंफिनिटी किसे कहेंगे अगर जोरी सर दे सके तो सीनियर है ना फिर मैं पूचिस करूंगा जोरी सर पहले जुनियर को देना होता है अच्छा सब्सक्राइब देखते हैं कोई गलती कमीन ने रहे कि आरके सर आपने बड़ा प्रश्चन पूचा है और प्रश्चन आपका बहुती हाई डिग्री यह वैसा प्रश्चन है जैसा हम लोग कहते हैं कि सर्किल का स्टार्टिंग और एंपॉइंट कहां पर है तो सर आपने एक आइंस्टीन की तेरी हम लोगों ने पढ़ी रिलेटिविटी की कि फ्रेम ओफ रेफरेंस एक शब्द होता है फ्रिजिक्स में हमारे पैज में भी होता है जो रिलेटिविटी पढ़ाते पिए तुलनी है तुलातमक है जैसे स्मकंड गजिक दुक्त टुला में का ला है और जहां सेugen प्रफेरेंस 된े में ज़ो आपका सेट फ्रेम ऑफ रिफरेंस है जहां से आप सोचना शुरू करते हैं और वहां जब आपके काउंटरबार्ट को देखते हैं तो आपको इंफाइनाइट डिखता है जीरो का वो छोर जो आपके शरीर में स्थित्वो जीरो नहीं है पोडल पर पैंगे हैं अभी थे थोड़ी दिर पहले आप नहीं है ठीक है ठीक है ठीक है थे जर तो के साथ किया आप कितना संतुस्ट है कितना संतुस्ट है अगर आपकी यह इसमें इसमें एक चीज का फरक है आपकी पोजिशन का फरक है अगर आप जाके खड़े हो जाएंगे तब इस जीरो को देखेंगे अगर आपनी पोजिशन को चेंज करते हैं और जब वहाँ शिफ्ट हो जाते हैं अगर आपका फ्रेम ओफ रिफ्रेंस आपका जुपा कोडिनेट है न आपके जो और जहां से रिफ्रेंस लेंगे वह जीरो होगा और एक तरफ देख पाएंगे तो पॉजटिव होगा और आपके सर के पीशे निगेटिब होगा सब रिफरेंस का क्या लें सर तो जीरो की वैल्यू है जीरो की ही तो वैल्यू है इंफाइनाइट जब तक किसके साथ कुछ लगना जाए तब तक कोई वैल्यू नहीं सर जो आरके सर पूझने डिफरेंट चीज ए आरके सर जीरो की अपनी लोकलाइज वैल्यू है अगर जीरो नहीं है तो फिर इस अंसार में कुछ भी नहीं है वैसे जीरो और वन जीरो वन वेल्यू की बात करने हैं न आप बात खरी जो इक्जिस्टेंस की वेल्यू न वो दूसरी चीजों के एक्जिस्टेंस का कारण जीव सब्सक्राइब चाहें तो इनका कुछ ने कुछ हुआ था क्या आज बात हुए इनकी बीदी चौदरी जी बीदी चौदरी का सर्ट इंट्रेक्शन हुआ है अभी तुल्सी महरा साब कह रहे थे कि हमें कैसे पीदर फिपल में लोगों को जूड़ा जाये सर्व इसके बारे में मैं तोड़ा स बताना चाहें जबता हम किसी चीज को सोसल मीडिया हाजकल हमारे जुड़ने के लिए बहुत साधन है हम लोगों को किसी भी माद्जम सोसल मीडिया के माद्जम से हम लोग जूड़ सकते हैं और बरवली किसी से मीटिंग करके में चले मीटिंग करते हैं उनसे भी जूड़ स जैसे कि आज हमारे बोजन समाज के यह स्टुडेंट इस में पास हुए हैं, उनको भी बहुत बहुत सब्सक्रामना हैं, और अपने बहुत समाज से बहुत लोग जालब हुए हैं, उनको भी जोड़ेंगे दिधा तुर अब जोड़ने की बात ही आईगी है, तो चलो इसके व जोदे हैं, जिसे एक मिनिट में पूरे हमारे समाज में परफेस नाज़, तो ऐसा मैफ़र है, कोई करीक है, जो एक मिनिट में हमारा समाज है, जो है है, सरय है, है सरव वह लाल करिंति है, लाल सलाम, बाकी प्रॉसेज बहुत ही ग्रेजविल प्रॉसेज हैं जैसे आप किसी बड़े राजा को मार दीजेए एक मिनट नहीं लगेगा वाइरल जैबिम बुला तो भी बहुत सारे लोग यह कट्टा हो जाते हैं लाल सलाम अलग बात है जैबिम भी तो उसके उससे कई ज्यादा पाउर पुला आप इसे विचारदारा पर मत चाहिए कि फिल आवेश कांतर है पूल और हॉट का डिफरेंसे जरी है देखे जैसे मैंने आप से कहा हलांकि बात बहुत बचकानी है लेकिन भारतिया राजनी थी नहीं इस बड़ी विचारदारा पर चलती है कि कहता है कि करांती बंदु किनाल से निकलती है लेनिन इस्टालिन काल माक्स जैसे लोगों ने क्रमशा एक ही विचारदारा को अपने अपने फ्रेम में कसा है शेडी संगवाद से जो प्जा हुआ जो पैटर्न था स्टालिन के समय तक आते आते वो सामेबाद भेक्तिवादी हो गया और ताज्यूप की बात है कि तीनों शाषकों ने एक तिंकर दो शाषकों ने उसे अपने अपने पजामें में पहना लेकिन आप जब कभी भी देखेंगे छोटे मेंटल फ्रेम के लोगों को हमारा ही भाई एक ही घर में एक बहुत ही जद्रा मांसिक रूप से विक्षित होता है आप एक बार समझें यह जो हमारे लोग है न यह प्रतिमानों के आदि आप एक किंग को ढेर कर दिजिए फिर म समाज में वो शेने सभीयों में आते हैं अब सुचे दस लाग साल से लेकर एक लाग साल तक आदमी ने केवल चौपायों पर भाशा जिकी नो लाग साल लगे तो ऐसे तो बहुत लंबा साम समय लगेगा लेकिन तो आरके सर ने पूछा एक मिनट में सर मेरे दिमाग में तो य यार क्यों नहीं समझता है कि उनकी एक्टिविटी उसी के रिलिवेंस में आए उसी के एक्कॉर्डिंग आए ऐसा अगर आप कंपेर करेंगे कि बाबा साब माक्स क्यों नहीं तो यह इर्रेलिवेंट कंपारिजन है दोनों की भागुलिक सेक्षणिक और उनकी परिवारिक सोचने का नजरिया उनके कारे करने के जो पैटर्स थे उन्हें बिल्कुल कॉइट डिफरेंस अगर अगर कोई साथी और बोलना चाहते हो तो वह जवाब दे मैं भी शामिल हो लूँगा मैं इस पर बोलना चाहूंगा आपका जो प्रेशन है उसको एक बार दुबारा से बताएंगे तो शाक्या जी ने जो जवाब दिया था उसी पर मैंने प्रेशन किया था वह उन्हें बता था कि एक मिनट में करांती कैसे हो सकती है तो शाक्या जी ने उसके बारे बताया कि एक मिनट में करांती हो सकती है राजा को डेर कर दें एक मिनट में करांती हो सकती है लेकिन सवाल ये है कि क्रांती पॉजिटिव या नेगटिव क्योंकि जो नेगटिव चीज है वो आप की तरह फैलती है पॉजिटिव चीज शाक्या जी ने उसका जवाब दिया वो रिस रिस के चलती है तो कोई भी रिवालूशन जो एक पॉजिटिव अप्रोच रखता है उने चाम के लिशस्टिव चौन करूरी होगो है झारे उसक लेकिन इसे पॉजिटिव थे प्रोच पांती के जरुत है अगर एक पावर की साथ आगे न ही गए हैं और ऐसे ही अगर हम लोगों अगर हम ये सोचें क्योंकि हमारे जितने यहां पर conversations होती है वो हमारे context में होती है अगर कोई ऐसी चीज है कि वो हमको एक second में या एक minute में एक साथ जोड देगी या एक साथ हमको जो है वो करांती ले आएगी और हम में टाइम लगेगा उसमें हम एक second में एक minute में या एक दिन में नहीं करते हैं बिल्कुल सही अविशेक सब बिल्कुल सही बहुत बहुत साथू बात ठीक है लेकिन यह प्रसने का उतर था एंड़ी सर आपके कि एक minute में क्रांती अविशेक सब ने क्लियर क्या कि वह होड नहीं करेगी बहुत सारी क्रांतियां जैसे रश्या की क्रांती एक बार में हो तो गई मस्दूरों की जार पर कपजा कर लिया लेकिन रेस्टोर हो गई तुरंद वह स्थाई नहीं होती और भी कोई साथी अगर कि एक आदमी आएगा जुड़ेगा आपको फ्रिक्शन देगा तुचार गंटे लेगा चला जाएगा तस आदमी आएंगे फिर बीच में सवाल जवाब करेंगे कुछ नेगेटिव आएंगे तो यह रिस्क ना इसी को कहते हैं सर लंबा प्रोसेस लेकिन यह बिल्कुल सही के स्थाई और पॉजिटिव यह स्थाई और पॉजिटिव दोनों इसके परणाम सुखकारी होते हैं एक मिनट की करांती के परणाम कोर्सिव होते हैं उनमें बहुत मारकाट होती है और बहुत दूरगामी परणाम उसमें सामने आते नहीं होता सर एक सोटी करांती मैंने भ प्रिश्ट भूमी जो आपन चर्चा कर रहे हम सब लोग चर्चा करें इसी पुष्ट भूमी से अगर आपन चपन की क्रांटी कुछ ना करें तो कैसा रहेगा ऑपन लाकूर की विए पॉजिटिवीटी और निंगिटिवीटी के बाड़े में जो बात करें आपन तो उनी सो चपन ने बाबा साब नी जू खांटी की इसा मुझे लगता है तो यह पॉजिट्वालिटी के बारे हैं, मैंने सोच सकती कहा है, सर वह क्रांथी? सर वह जो मैंडिन फिफिट्टी सिक्स में बावा सायद वीमरा उविटकर साहथ में जो एक लिए वो एक बड़ी धीर-कालीन क्रांथी का संकलप आप हुट तो एक दीर-कालीन क्रांथी दिरे दिरे होती है तो उसके बाद से बहुत सारे सरकारी सेवाओं में बड़े नियोजंस में हमारे साथ ही गए इस थाइवे उन्हें ने शोशल मुमेंट्स पाडिसिपेट किया तो यह वो क्रांती का ही पड़ाओ है दिरे-दिरे करके होगा और आप देखेंगे बाबा साह और जो इमिटेट करांती दोनों में जो डिफ्रेंसेस बताया अपने मैं बगवान बुद्द की बात करूंगा जो बुद्द ने एक बात बोली अगर उसका मतलब जो अंतर चेतना उनकी जागी जैसे उन्होंने सोचा अपने बारे में हुआ हैं वेरा उसके बारे में सोच अपने अपको पहचाने की गोशिश की अपादीपव बाबा एक संटेंस जो बोलते हैं अपादीपव बाबा तो इसको एक में तुमिक रांती नहीं माना जाएगा सर जो आप दीजिए सर मैं तो पहले ही कह रहा था अतुल सर्चेमन का जो निसर का कुश्चन है वो बहुत कह रहा है और वो दूसरी और लेकर जा रहे हैं उसको मेरा जो सोचने का निजरिया तो यही था अब आपने के लिए कर दिया बताइए सर देखे अध्य दीपो भवा बुद्ध ने एक दिन में तो दिया नहीं था उसके तीचे सर नहीं मेरा कहने का मतलब है विए उनके माइंड में एक सेकेंड में विचार उत्पन हुआ कि मुझे अपनी खोज करनी है क्रांती होगी क्रांती तो होगी बिचार अगर उत्पन होगया तो वो एक सेकेंड में उत्पन होगी तो इमिडेर क्रांती है वो एक सेकेंड में रैंदर करांती हो जाती है नहीं है हम रिए रिजल्ट की बात हbey में कर रहे है जैसीThis Channel liya जैसी आपके मन में वह बात आई क्योंकि सारा खेल मन से चलता है जैसी मन में आपके बाद आई तो आपने वो करांती आपके मन में तो शुरू हो गई अब वो आप उसको जो है फिजिकली सब के सामने आप उसको रखेंगे वो एक प्रॉसेस में चला जाएगा सर उसका डीप इंपेक्ट बहुत ज़्यादा खतरनाफ होता है अगर हम जितने वीदर विपल के उपर कठा हो रहे हैं सभी और हम सारे लोग एक प्राण करते हैं कि हमने अपने फैमिली में एक न्या ट्रेंड चलाना है हम गुड मॉनिंग नहीं बोलेंगे हम अपने बच्च कि देखि29 ुट्ध सारे हीना जब से दूना में इस उना है सुबह हुटते ही जैकर भी के अब हमारे खर में सुबह उटते का दैस बैसा aleyden कृट सुबह हमारे मिलने वाले था हुक्त समझ नहीं यह हुक्त के दो तो यह चीज जो है हमने अपने घर में देखी और यह हम आगे लेके जाएंगे तो यह बिल्कुल ठीक बात है कि यह हर घर में ऐसा होना चाहिए बुड मॉनिंग भी एक एक वे ओफ ग्रीटिंग है वह आप कर सकते हैं लेकिन आप जैवीम अगर बोलेंगे तो उसका इंपक् कर आती है तो इसका इंपक्ट उतना ही जादा बढ़ जाता है है हम इसको ट्रेंडिंग कर दें तो वो सदियों तक है उसका जो इंपक्ट है उसको कोई तो नहीं है जी सर एक सवाल मेरा भी आप से कि जब किसी का मन बड़े बल्वती आवेग से किसी प्रेश्ण को बना रहा होता है उस समय उसके पीछे उसका मोटिफ क्या हो कि पीछे तो मुझे कभी मौटिफ दिखाई नहीं है जीग्यासा तो सिच्वेशन समय के साफ से अपने अपी परवत्तन होती रहती है इसका मतलब बुद्ध का भी कोई मोटिफ नहीं कुछ नहीं था है मेरे पीड़ा क्यों थी जो उसकी जो इसकी एक होता है जैसे हम कि अपने अपके अंदर में मतल्ड बॉडी मतल्ड यह मेरी अपनी परसन थींकिंग है इसा नहीं मानता हूं कि मैं ठीक हूं मुझे यह चीज मैंने अपने आप में फाइंड आउट करनी कोशी कि तो मैंने यह पाया कि इंसान के जो अगर बॉडी को तीन हिस्सों में सब्सक्राइब करें इसान को पूरी जिन्दकी और शायद बुद्गी भी वही स्थिर्ता थी उसकी मेंटल जो भूखती वह पूरी नहीं हो गई और मेरा इंटलेक्शल की जो इंटल डिजायर पूरी नहीं हो पा है एक और प्रशन एसोशेटिव इसी के साथ आपने कहा शरीर को तीन हिस्सों में बाट देते हैं अपर मिडिल और लोवर आपने कहा कि लोवर जो है जो पाइट लोर पूर्चन है वह सेक्शल डिजायर का है कि की जो कुछ भी होता है सर्फ विचारों से चलता है शरीर का प्रतिक अंग उपांग इवेंच शरीर का कोई रोम रोम भी हिलता है आखे पुपियां भी हिलते हैं अगर किसी दिशा में सौंदर होता है तो नजरें उधरी घूम जाती है तो भी दिमाग की कारस्तानी है तो आप यह बताईए अगर शरीर से दिमाग से हाइपो थेलमस को निकाल दिया जाए तो आ तो इसका मतलब है कि बुद्ध जी ने अपने किसी निजी उद्देश इसे ना प्ररीत होकर एमें रेंडमली एकसेस किया कि उनको एक बार एक सेकेंड में रिवॉलीशन हुआ जैसा आपने का कि एक सेकेंड में रिवॉलीशन तो मुझे लग रहा है जो आपने थेरी के प तो इसका मतलब है कि हमें कि सुनियोजित प्रेकीस लेक्र विपश्चना करतें बुद्ध बनने का प्यास करतें वर दिसद्टा मिलने के चांसे कम है फिर आपके हसाब से कि बोद्ध के बारे में किसी और के बारे में कहना तो वह ज़्यादा ठीक नहीं होता क्योंकि जो सिट्यूशन के अंदर में हिसाफ से इंसम्म का जो मानसिक्स थी है उस तेम हम तो एक अनुमान लगाते हैं कि ऐसा हुआ होगा मनुष्य में कामन क्या है पुराने समय से लेकर आधुनिक काल तक मनुष्य के बीच में आज तक वह चीज जो कॉमन है वह कौन सी चीज़ है पूछ रहा हूं कि पुराने जीवधारी से लेकर और आज तक मनुष्य में कौन सी चीज़ कॉमन है जो कॉंटिनुवस भी और कॉमन भी मैंने यह पूछा कि आदिम काल से लेकर जब हम जंगली जानवर थे तब से लेकर करें कि मनुष्य में कॉमन क्या उसकी आदतों में उसके सभाव में जो आप भी जो में आप कहते हैं न फाइब मिले के पैदा हुआ है और आज तक वह साथ में अच्छा कहीं ऐसा तो नहीं कि आदमी की दो ही मूलगूत आवश्यक्ता हैं जिनको क्वालिटेटिवली और क्वानिटेटिवली अलग अलग तरीके से अटेन और रिटेन करना चाहता हो वह थी हंगर इंसेक्स सारी इंडस् कनी स्वाल है जी जी चीरिश्ला अब झीश्णर मंधी है हाँ यह बात बिलकुल स्वाल ही है अब मेरी एक उप्सुक्ता यह कि एक वैक्ति साधान मेस्टि और एक बहुत सारे लोगों का समरत एक व्यक्ति के पीछे बागता है और वहा सबस्ते कि वहीं मार्ग कंसरण सकते हैं जिस समय कोई वेक्ति दूसरा सोच रहा हो जीवन तरीके से वो प्रतिमान पूरी तरह से लागू होता है की नहीं और उसको मानना कहां तक की बहुत दिखता है जी हैंडिशर सर इंसान का जो है जहां तक मैं समझ पहता हूँ जब हम बात करते हैं अपने बहुत ही ग्यान की जहां किसी और चीज़ के में जो आप बाते करें वो सहरे बहुत ही ग्यान के उपर में हम अधारित है कि हम किस चीज़ को क्यों करते हैं कैसा करते हैं तो मेरे इसाफ से जितना डिशाइनर लाइफ जी रहे हैं डिशाइनर सोच को ही मतलब हमारा अपना कुछ भी नहीं था जो कुछ वर्ट्समों कि खिली के लिए जैसे बुद्र में मतलला अपना ओफॉद ए।े हो इन इस प्सित्स की वो उसका प्ना कि एक सिस्टम को मैं हम् Patak यहां में सब्सक्राइब हम योज बीक सैंडर जैंज में अक्षा कुल है ब मत charms किसी भी किसी भी रिलिज्स स्कृप् intrins को ले लिए हमारा इनसान के इंधर हितना वो सास नहीं कि उसको चैलेंज कर सके उस थौर्ट्स को तो वो डैड को ही तो फॉलो किया जा रहा है मरा हुआ साप गले में डालके गुमने से तो थोड़ी साम बन जागा है क्रेटिव इटी थी आइंस्टेन है वो क्रेटिव है उसने सिस्टम को निकार दिया अगर मान के चलते रहते हैं वो हमारे पूरवजा ने का है तो गोल ही रहती सर उसकी और शेप तभी पता लगे जब किसी ने चैलेंज किया चैलेंज तब होता है जब हम एको सिस्टम से बाहर जाके कुछ नहीं चीज की बात करेंगे तो मेरे हिसाब से अगर रेवोलिशन होती है तो वो नेविचार से होती है पुराना को कैरी करने से नहीं होता कुछ भी सर ऐसा मेरा अपना पूट है करोडो लोग नया पुराने बने हुए मार्ग पर चलते हैं और कोई एक दो होते हैं जो नया मार्ग बनाते हैं और उस पर चलते हैं उसको फिर रोडो लोग फॉलो भी करते हैं कि यह सब्सक्राइब करके कोई भी एवोलिशन नहीं हो सकती सब्सक्राइब हो जाता है जब ऐसे होने लग जाता है तो फिर कोई राइज होता है सब्सक्राइब हो सकता है तो कोई हो सकता हमारे पर इसमें बहुत जारा इंटलेक्चिल हो वो एक मिन्त में करांती सारी विचार दे दे पुराने विचारों पर तो हजारो संगठन खड़े हुए है वो क्यों नहीं रेवोलिशन ला पर है क्योंकि उनके पास निया देने के लिए कुछ भी नहीं है वो पुराने कोई तो कहरी कर रहे हैं पिर भी यह है कि हमारी डेफिनिशन से लग लगा है समझाने के तरीके लगे हैं सब कुछ इसी दुनिया में घटता रहता है न्यूटन से पहले बहुत बार बहुत घटनाएं कितनी बार घटनाएं होती रहें लेकिन खेवरी तो ग्रेविटी की न्यूटन ने दिया और आज भी गटनाएं घट रही है और पहले भी गटती थी बिल्कुल सर गटनाएं घट रही हैं सिर्फ वह जो हम उसको जो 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 अवे शिकार को देखते हैं वो न्यूटन से नहीं देखा जाना चाहिए सर गाउंद यहाद के अंदर में चोटे-चोटे जो है जिनको हम पढ़ गयते हैं वो भी छोटे-चोटे वशिकार कर देते हैं तो बहुत ज्यादा जीवित हैं हमारे कर देखा करके हम बच नहीं सकते कि वह अविसकार विल्कुल सही है ठीक है लेकिन उनका अविसकार बड़ी सीमित और छोटे-छोटे जिसको जुबार भी कह सकते हैं कभी करके फ्रिफश कारें हम बिचार को तो allons ने करें हम तो यह कहें रहें कि पश्कार हों गया कोच नया नया तो हुग है का यह सफ नते चलिश्ची का माइक माइक पुला है माइक बंक कर लेते हुऐ अमरीका में मोदी साहब गए थे क्या हुआ जी सर परियार सर अमेरिका में क्या बहुत खबरें आ रही है वाइरल हो रही है कि कि वहां पर यह भारत की काफी वीडिया तो बताएगा निए चिद्धें क्या हुआ यह कि एक गलती से आज तक की पत्रकार अंधिना उंक तश्यब जीने एक गिड़ में नगाले बजाते हुए आत्मी के साथ एक गीडियो वाइरल की और वह बाइट है लगबग 45 सेकेंड की वह उसे यह प्रश्न करती हैं कि बताएगे आप यहां कैसे आएं तो वह कहता है कि जी हम तो हमने तो बुलाया किया है वी है थेस्ट कम एर फॉर एमिजमेंट उनको मोदी जी का नाम भी नहीं पता है वो क्लिप बहुत तेज चल रहे हैं यह मीडिया में तो यह है तो उस बहुत सारे लोगों ने हमारे आपको कैप्शन लिखे हैं ना कि भाड़े की भीड अमेरिका में भी वह तो इन्हों नहीं आप ठीका रखिया है यह सब इनी का सब्लैंड है काफी टाइम से काम कर रहे हैं जो भी इनके प्रोग्राम होते हैं उसके साथ-साथ लोग भी जात अगबारों में कुछ आ रहा है बाइडन और इनकी बातचित्ता और इस विद्धिया में कुछ हो रहा है इस वाइडन से निगेटिव इनकी फिलोसफिश है जीरो एंड इनिफिंटी जो आपने कहा था यह कुछ नो किया था इसे और समझा दिया जीरो है जीरो सर कोई चीज जीरो कैसे हो सकती है अगर चीज के अपनी विल्लिव वह अलग बात है कि हम उसको मेजर मेंट नहीं कर पा रहे तो जीरो तो नहीं होई जैसे सर हम अकाश की तरफ में हम युनिवर्स की तरफ देखते हैं तो बहुत सारे स्टार्स हैं हमारी है जो चीजे जो चीजे हमारे फ्रेम से इतनी चोटी होती है कि ब्यॉंड फ मेजर मेंट होती है इतनी चोटी होती है तो उनको हम जीरो कहते हैं और जिनका हमसे हमसे बड़ा साइज होता है जो साइज में इतनी बड़े होती है कि हम उनको देख नहीं पाते हैं बहुत दू यहीं से आप रिफ्रेंस लिपते हैं तो सर जीरो काम काउंटेबल कह सकते हैं जीरो काउंटेबल आपकी जहां पर रिफ्रेंस रखी जाएगे वहीं से वैल्यू बढ़ेगी सब्सक्राइबल कोई जीरो हो जाती है का मतलब यह कि zero और infinite space मतलब एक ही हो जाता है जब कोई कीज़ सुनिय में हो जाती है हमारी death हो जाती है तो हम सुन ने हो जाता है या नहीं हम अनंत में मिल जाते हैं तो स hijo और इंफिनिटी मुझे लगता है एक ही यह लगता नहीं मैं अलग-लग बता रहें दोनों चीज तो इन में क्या डिफरेंस दोने एक है या डिफरेंस अतुल सर जो बता रहे हैं वो मतलब रेफरेंस को लेकर यह रिलेटिविटी थियोरी को लेकर बता रहे हैं लेकिन अगर इस से अगर अलग हटके देखा जाए क्योंकि मैंने कुछ वीडियो भी ऐसी तो जहां कोई चीज एक्जिस्ट नहीं करती या नी वह चीज इन्फाइनेट हो जाती है कि की नेचर नेचर मैं साइच में तो अलग-अलग तरीके से ट्रीट होता है पहली चीज तो है जो हिंडरी सर्वी बार-बार एक तरफ थ्रेशोल दे रहे हैं मुझे लगता है कि दो अलग-अलग विशेगत चीजों को या विशेगत परिभाशाओं को एक साथ अंतर गुंफित होकर ना पढ़ा जा सकता है और ना ही उसको समझा जा सकत है बिल्कुल सही बात है कि किसी साथी ने कहा है कि जीरो एक सिंबल है लेकिन एक ऐसा सिंबल है जिसकी खोज पुरे विश्रु खिस फ़ीग waarते हैं मैंने कहा कि जीरो आपके उस अवस्था को दिव्तित करता है जो अवस्ता miniature form में होती है और यह जो miniature form है वह आपके अपने शरीर के इंदर इस्थित होता है आप अपने एक आपका average measurement रिफरेंस है आप कुछ चीजों को average तरीके से measure कर सकते हैं जैसे आप कई लाइट यह की दूरी नहीं आप सकते तो यह आनंत है जहां आपकी सबसे ज्यादा जो इक्यूब्ट चीज है वह लाइट यह ज्यादा भी आप मेजर नहीं कर सकते हैं और भी अभी नई अटमिकल और भी ट्रिक्स आ गई है उसके बाद भी डिस्टेंस से सब्स게क्प अब तो पारसेग वग्यरा भी है क्या अब क्या करते हैं कि जितने भी ईक्सलेटड पा्टिकल्स आइं एक्सालेट लाइट के पार्टिकल तो भी उकमलाया कॉक्तनक्त Amen । पार्टिकल्स को तो लाइट से भी आगे की कोई चीज पॉसिबिल है इसके उपर की भी लाइट इसके उपर की फ्रिक्वेंसी पॉसिबिल आप आप अनंत में चले गए वह एक ऐसा स्पेक्ट्रम था जहां तक आप जा सकते फ्रिक्वेंसी में ज्यादा काम हो रहे हैं हम लो पर बहुत नए काम हुए हैं लगता है कुछ सर अभी तो एक नई थेओरी है है एक और नई थेओरी है है एक नई थेओरी आई है बहुत मज़ेदार थेओरी आई और मुझे तो लगता है कि यह लौट घूंग के हमें अमर होना होगा तो हमी लोगों की एज है कि हम लोग अमर होने वाले हैं हम लोग मरेंगे नहीं खुशकबरी है यह सबसे वड़ी चीज क्या है कि अभी वैग्यानिकों ने किस तरह की खोच की है कि एटमिक थेओरी में जो परमाड़ होता है वो संकोच भी करता है शरम भी करता है उसमें हया भी होती है वो इठिलाता भी है और इसे प्रूफ करके दिखाया लैं उन्होंने एक इलेक्ट्रोनिक आई लगाई और स्पेक्ट्रम फ्रेम किये तो जब देखा जब इलेक्ट्रोनिक आई ऑफ रहती है उस समय इलेक्ट्रोन जो पैटरंस बनते हैं सामने परदे पर वो इनिफाइड होते हैं लेकिन जैसे इलेक्ट्रोनिक आई को ओपन करते ह पर एटम को ये वरोसा हो जाता है कि कोई चीज उसे देख रही है उसका पैटर्न डिस्टॉर्ट हो जाता है और जब अफ कर दी जाती इलेक्ट्रोनिक आई तो पैटर्न डिखलर दिखता है तो यह कंक्लूजन आया कि कौंटम इंट्विएक रखता है और मेडिटेशन जो आप कहते हैं कि माइक्रो में जाना है जीरो में जाना है लोग कहते हैं परम को प्राप्त कर गया परमधाम को प्राप्त कर गया बहुत सारे लोगों को ग्यान होता तो कहते हैं कि उनको एक तरफ से काटते रही है उनको तुप नहीं होता तरफ नहीं होता तो मेरे हिसाब से मेरी hypothetical थियोरी है मैं जैसा सोचता हूँ यह मेरा आगे का विचार है कि अगर मनुष्य कभी भी अमर होगा तो अपने सारे sensations को सारे memory को चुकि एक atom भी उसको रेप्रेजेंट करता है और atom कभी नहीं मरता है तो अपनी memories को वह हजारों करूनों अर्बों एक हमने मुवी देखी चिट्टी यानी रोबर 2.0 बहुत कुछ चीजों से पागल पंती से बहुत सारी चीज़े निकलती जेम्स वाट ने पागल पंती से दुनिया को इस्टिग पावर दी लेकिन जो जैविक की उनिट है सबसे छोटी सैल है और स्विल जो है वो कई आड स्टैनले मिलर का प्रयोग देखी है जिसने जीवन की प्रियाओं का और अंतिन केंद्र कोशिका में जीवन के सारे जीवन का सारा सार है और वो प्रोटोप्लास्म है प्रोटोप्लास्म है किंद्रक है किंद्रक पर तवाम प्रोमेटिट्स पाइदाते हैं उनमें जीवन का डियने आपके नेचर को कहरी करता कि आपनी का बच्चा आपनी होगा कूपूरवानर विलाब नहीं होगा यह कोड़ उसमें होता है तो यह तो बात प्रहों गई ले से मेरे समझ में नहीं आता कि जैसे जो सर में जुएं जो पड़ जाती है किसी बच्चे को महिलाओं को तो यह जुएं कहीं होती तो नहीं उनको कोई लाता भी नहीं और वो जो आज आती है नेचर के रूप से और वही किसी और बहुत दूर कोई दूसरा वच्चा हो दूसरी महिला हो वहां भी जुँँ अगर आती है तो दोनों के जुँँ में सिमिलेरिटी है यह क्या गुत्ती है मैं समझ नहीं पाता हूं अरे सर आपने कभी पॉलिनेश सुना होगा ना आपको लगता है मैं भी नहीं जानता है तो बस ऐसे ही थोड़ा बोड़ा कहीं पढ़ा है पॉलिनेशन पढ़ा है मैंने चोटे क्लासेज में कि एक फूल यहां से दो किलोमेटर दूर होता है लेकिन अगर मदुमक्की उसे अपनी टांग में चिपका के ले इस इनवाइरर्मेंट में करूनों और वों एक क्यूविक संटीमीटर में आपको लिखत नहीं है उनके बीज़ भी रहते हैं वो इनक्टिव स्टेट में रहते हैं आपके बालों में पहुच पाँचे अगर उनकूल माहल मिलते हैं उनके उनमें आ जाता है ना साथ हो जाता है जैसे आप देखे वाइरस है वाइरस पूरे इंवायरमेंट में है फ्लीट वाइरस है सारे वाइरस घूमते रहते हैं आप सांस लेते हैं उनको एक्जेल कर देते हैं लेकिन अगर आपकी बॉडी की इम्मेटी कमजोर हुई और वह होता है जब मौसम का ट्राशिशन ट्राशिशनल पेज में आपके सारे इंफ्टिंस करी होते हैं तो आपको यह लगता कि जुए हो जाते हैं जुए होने की तक्रिया बहुत पैसर कि क्या आप जातें दूल दक्र जब जितने लोग बाहर जाएंगे या आपकी हवा में कहीं गल्ती से वो वाइर और उसमें कीले पड़ गए थी जब कि विल्कुल शुद्ध था हवा विद्दमान थी शुरुआ की लवा उसमें कलब थी शुरुआ की हवा में ही माइक प्रोप्स थे ना जो बंद होई थी उसके पार्चा वेल्ट से पहले क्योंकि गेहूं गए रहे कभी कोई अनाज हो कि अमर होने की तो उसके उपर मैं थोड़ा सा कुछ है डाउन करता हूंगा प्लीज अजो हा जिस्टम से तो एक बार जीत के वहां के सिस्टम में का भी होगे कुछ है अपना बना सकते हैं अगर जो हमारा जो दूसरा गैप अपड रहा है ना जिस टेक्न टेक्नोलोजी के हूं बहूत पिछड़ते होँ जा रहे हैं तो उसको कवर अपनी कर ते जसे आपने बताब कि इमार होने की बाद है जो साइंस जो है बहुत ज़हदा हाई लेवर पर अडवांस लेवल पर जारी आप ओम मालों है इसके तारे में तो अब रहने की बात जो चल रही है वो पॉसीबल हो सकता है ऐसा मैं मतलब गरेंटी किजा नहीं कहता है हो सकता वो पीरिड बहुत लंबा हो 200-500-700 साथ सुझाल का हो मगर उसके लिए बहुत बहुत ज़्यादा तेजी से काम चल ला है अभी जो है साइन्टेस्ट उसके पर रिशाच कह रहे हैं उनके कुछ पड़जेक्ट्स हैं जैसे आज कर पहले इंजिनेरिंग के साथ हमें इनोने बायो को भी अड़ेश्टेइए बायो इंजिनेरिंग के बना दिये सब्जेक्ट्स है कि आपिरयास के तो लग लग बहुत में इस्का करें चैनल के अकल बुलड के थ्रो इंफ्यूज अरδया में इतने स्माट होंगे जो मतली वाई कटिकुलर जो वाइर बैक्तिरियस ज्याज वाइρέस है वो पूरे ब्लड के त्रूफ लो करके उसको फाइंड आउट करेंगे उसको किल करेंगे और बाड़ी से बाहर निकल जाएंगे अब वो रिसर्च में यह कोशिच चल दिए कि उनको मतलब बैक अप में अनर्जी कहां से मिले उसको मूव करने के लिए उसके उपर उसको वो ब बढ़ेंगे जैसे आपने कहा ना कि इनको एनर्जी कहां से देंगे चाइना ने एक नैनो मोटर बनाई है जो प्रोटीन से चलती है जैसे शुक्राणों होते हैं उनकी टेल में माइट्र कॉंट्रियाज होते हैं और प्रोटीन से निर्वित होता है पूरा वह आटोमेटिक कर रहे हैं उसको ट्राइल बेस्पे करेंगे अगर ऐसा हो जाए तो दुनिया के अंदर में बड़ी बड़ी जितनी भी ब्मारिया चो मंतर हो जाएंगे मिन्टों में जायब हो जाएंगी और गन्स रिप्लेश्मेंट की तो त्यारी होई है लैप के अंदर में और बनाने क का कंसेप्ट को समझसे बाहर है आप एसको ऐसे समझीए आपने टो समझी को मिक्स करिये नेनो टेखनोजी आपने बताई दिविए इसके बाद बॉडी के साथ जो इंटरक्टिव ईंवायरमेंट उसे बोलते हैं बॉडी की पिएस वैलिए इन तीनों पर अगर आप देखे रिसर्च बेस पर हम बात करें जो आज के पुरे वर्ड की नासा की और M.I.C.T. की और भारत की जो टेक्नलोजिकल जो टीम है और जो उसके कॉमन पेपर से अप्रोच पेपर हैं उसे अप्रोच पेपर में अगर आप जाएंगे तो आपको य माइक्रोप्स बाइरस और बैक्टिरिया आही जाते हैं आप इंवार्मेंट को क्लीन नहीं कर सकते हैं इंवार्मेंट इंटरकनेक्टेड और बड़ा सिंक है अगर कोई अमेरिका में छीकेगा तो वह हो सकता हो कि दो-चार साल बाद वही बाइरस भारत में टहल रहा हो क्य वह 7.5 से नीचे ही होता है आप देखे अगर 7.5 से नीचे तो आपकी जो बॉड़ी एसेडिक है न अजर एसेडिक बॉड़ी में सारे इंफेक्शन होते हैं ब्लड कैंसर का कोई आज तक लोगों ने सेट डेफिनिशन नहीं दी लेकिन जो मेजर थेयोरिस्ट हैं ब्लड कै नीचर है वहां पर बॉड़ी को डेमज नहीं हो तो एसेडिक मेडियम में बॉड़ी के सारे नुकसान है यह मतलब मेडिकल साइंस की सबसे बड़ी इन्वेंशन है कि बॉड़ी के रोग जो डिजीज पढ़ाई आते हैं डिजीज के मेजर कॉसे में बताया जाता है कि अग पेट में चाहे लीवर से चाहे किड़नी से आपके स्टमक में कहीं न कहीं कोई प्रॉब्लम है एसे डिटी की कॉंटिनियरस प्रॉब्लम से भी मेजर रोग होते हैं सारे रोग पेट से होते हैं यह अलोपेटिक भी मानने लगाया और अगर ब्लड ब्लड की पिएच वैलि में बराबर पानी आया करता था लेकिन अभी कम हो गया हमको महसूस होती थी हलकी हलकी और मेरे दाथ भी थोड़े से वीख हो गए उसी की वजह से और मुझे कैंसर था और अभी भी हम फालो अप चेक अप लेते हैं और हम 2000 में हमारा इडेंटिफाई हुआ था तो आपकी इ जोड़दार बात है यह बड़ी रिसर्च यह इसमें कोई शक्त नहीं जो बात में आप बाड़ी आपकी अलकलाइन है आप यह देखे विदेश के लोग एलकलाइन के पीछे इतने पागल क्यों है क्यों कि उनके पास मेजर रिसर्च वह गाउंत नहीं बताना चाहते इस बात के पानी पानी की जो वैल्यू है आपके शरीर में 95% जो वैल्यू आप डिजीज है न व पानी सबसे शुद्ध तो पानी होना चाहिए बाणी आडिनेरी पानी पीने से जब मेरे पास कोई अप्रोच नहीं था तो हम वाएल पीते थे जी जी देगा कि पानी जो बाहर का ऐसी नॉर्मल पानी पीने से हमको हमेशा पैट की प्रॉबलम रहा करती थी और आज कुछ हमको सजेस्ट करना चाहेंगे इसी डेटी के लिए अभी जिसे में कभी प्यास लगती है मैं एक दो बार पानी पीता हूं हो सकता है खाने खाने के साथ अगर आपको जो आपके रेगलर रूटीन में जो मेडिसिन्स डिसक्रेप्शन्स हो उनके साथ आप एक च मुंकी दाल और रोटी सिंपल रोटी बिना किसी घी रही किसी के भी नहीं जी और दूसरी बात आपको ख्याल यह रखना है कि पानी का जो भी आपको वैल्यू पीना है तो आप लिटनस लगा कि पानी पीजे आप 7.5 से उपर का पानी पीजे आपके लिए जरूरी यह है कि मिनरल जाये मिनरल कदर नहीं होते हैं जिस तरह कि आप डिजीज के अंडर सर्विलांस में उसमांपको बॉड़ी की एसिडेटी परकाम करना है प्लड के पैट में इसटी बनती है ना इसे जो आपने पान से बनाया है आदरवाइस मनुष्य की जो बेसिक प्रवर्थ है बा लाइन आप उसमें देख लिए न हमारा जो स्ट्रक्चर होता है उसमें पता तो ही बात घर में जैसे आरोग के पानी को मैं उसका पिएच कितना मेंटेंड करूं और कैसे कर सकता हूं आप एक काम करिए ना एक तो आप चार मटके वाली पुरानी प्रडाली अपना आप उसमें बबूल के पेड़ का चारकॉल बना लीजिए घर में जैसे आप यह नहीं सर आपको एक बार करनी है आप फिर घर में स्टील के बाउल्स ले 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 चार बाउल्स उनको इंटरकनेक करा ले और उसमें जो सूथ के धागे नहीं होते मोटे जिसे अब कभी नाड़े में इस्तेमाल करते हैं गाड़वां के उनसे पानी छोड़ते ऊपर आले बकेट से आप चारकॉल से पर पैबल से उसके बाद मोटी बज़री से उसके बाद पार लिए जो प्री केंडिल सब्सक्राइब करने के लिए हम ना नीमबू थोड़ा सा और वो काटके और एक खीरा यह यूजली डालो जैसे आदा कि रप्पीस करके ऐसे एक नीमबू के एक नीमबू भी नी वन फोर्थ और उसमें डाल दो तीन-चार गंटे बाद में वो पी-एच वेलिव उसकी पानी में दो नीबू पांच लिटर में डालो चाहिए पुरा पुजो भी है आपकी इंप्विव या बेक्टिया बहुत कुछ जाएगा तो वह ऐसे बिमार करेगा तो पानी में नीबू बोल दिया तो वह आपके लिए जहर हो गया कट करके पीश डालने एसी खीरे के पीश डालने चार-पांच गंटे चोड़ दीजए उसकी पी एच्वेल्व मेंटेन हो जाती है कितना देर चोना है पाच गंटे सब्सक्राइब नियुक्ष गंटे बाद में आपको पानी योप पूरा प्रोपर मिलेगा पी साथ साथ सीव पर मिलेगा अगर मान दी य। तो हमें कुछ नी है उसमें तो वो तो उसमें कुछ रहता है नी फिल्टर आगर हम रोज नीबू डाल दें और साम को हटा के दूसरे दूसरे दिन फ्रिश ने ऐसा कर सकते हैं यह जो श्टॉरेज में डाल सकते हैं लेकिन इम्हाइं आप अलग पर पानी पीएच वेल्यू का मिलेगा साड़े साथ से उपर का आप बाहर निकाल दो को अगर सर किसी को और अच्छा पानी पीना है तो आप अपने आज जो ताड़ी बगारा होती है ना जो निकलती है अब मेरे लिए तो संभू नहीं है यहां पर अधर फ्रेश मिल जाए यह प्रैक्टिकली पॉसीबल है ना रूटीन में घर में कुछ नी करना राट बहुत बढ़िया बता है अपने नीवू जो है वह हमने माली जे कि हमें तीन लिटर प्चार लिटर पीना है तो हमने तीन च कर दो इसी तरह की रे के आधा अधा धेरा डाल लो माल लो अगर हम दो ली टर में डाल थे जाय है कि वह सकते हैं एक डाल सकते हैं एक आईटम भी आप है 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 बंद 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 आ करने टाइम हो चुदा है ठीक है ऑचल सर कि अल्कलाइन वाटर सब पी हैं सब रहा सर वो आज की डेट में कुछ मशीने भी आ रखे मार्केट में अल्कलाइन बाटर के लिए वह उससे घर में बना सकते हैं फिर कैमिकली अल्कलाइन दैसा है तो नेचरली यह ने सर उससे भी खतरनाग है वाली भी है केमिकल पर ली भी हैं दूसरा भी कोई है शेर में कर सब्सक्राइन और आतो रहे हैं मैंने भी लब आते हैं लोग काफी लो यह लो यह सिदासा है आप फिल्टर जो तो है यह हमारे पास उसमें दालो अल्कलाइन हो सकते हैं जैभीम नमोग है आई अलकलाइन घरक ही हो गया साथ नेचरली अलकलाइन वाट रहो है है अधुर्यान समय ने बनाया घर मैं योज करते हैं सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइए अटुद जी जी सर अश्टर संचलन आपने बहुत बढ़िया किया थांक्यू सर स्भाइको बहलो बगवान बूद कीजे कर दो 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 झाल झाल